नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमन चौधरी और Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं the philosopher king Marcus Aurelius की बायोग्राफी एंड उनके फिलोसॉफिकल आइडियाज़ के बारे में। Marcus Aurelius ये एक बहुत ही जाना माना नाम है दोस्तों, क्योंकि प्राचीन विश्व इतिहास के सबसे बड़े साम्राज्यों में से एक साम्राज्य रहे रोमन साम्राज्य के ये एक बहुत ही ताकतवर और महान सम्राट थे। साथ ही साथ ये एक दार्शनिक भी थे जिन्होंने stoic फिलोसॉफी के आइडियाज़ के ऊपर अप्लाइड लाइफ को जिया और उसके बारे में इन्होंने एक किताब लिखी जिसका नाम था द मेडिटेशंस, जिसके बारह भाग थे। वैसे आप जानते हैं कि मेडिटेशन क्या होता है। मेडिटेशन में आप किसी चीज़ के ऊपर ध्यान केंद्रित करते हैं और अपनी इनर पीस, अपने फोकस को हासिल करने की कोशिश करते हैं। तो मेडिटेशन वो तरीका होता है, लेकिन इन्होंने उसके ऊपर बात नहीं की, बल्कि इन्होंने लाइफ के ऊपर बात करी कि लाइफ में संयम कैसे रखें, लॉजिक के ऊपर कैसे बात करें, जस्टिस क्या है, उसके अलावा अपनी डिजायर्स को कैसे मिनिमाइज किया जाए, कैसे control the controllables and not think about the uncontrollables, उसके बारे में इन्होंने डिस्कशन किया कि वो जो चीज़ों के ऊपर आप कंट्रोल कर सकते हैं उनको कंट्रोल कीजिए, जिनको आप नहीं कंट्रोल कर सकते उनको कंट्रोल करने का प्रयास भी मत कीजिए और उसके बारे में परेशान भी मत होइए। तो बहुत से विषयों के बारे में बात की, नीति के बारे में बात की जिसे हम एथिक्स कहते हैं। तो वो जो किताब है मेडिटेशन, वो एक बहुत ही पॉपुलर बुक है, उसको आप सभी को शायद पढ़ना चाहिए, वो आपके जीवन में काफ़ी हेल्पफुल बुक साबित हो सकती है। मैं तो यही रिकमेंड आपको करूँगा। तो Marcus Aurelius के बारे में हम पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले आपको पता होना चाहिए कि ये जो रोमन साम्राज्य है जिसके ये रूलर थे, एम्परर थे, वो कहाँ पे स्थित था। तो ये जियोग्राफिकल लोकेशन आप देखिए जो कि आपको तीन महाद्वीपों में फैली हुई नजर आ रही है, जिसमें इसका मेजर पार्ट जो है वो तो है यूरोप, इसका कुछ हिस्सा जो है वो अफ्रीका वाला है और कुछ हिस्सा इसका एशिया में फैला हुआ था। तो मेडिटेरियन सी के आसपास के क्षेत्र में फैला हुआ एक बहुत ही बड़ा साम्राज्य था ये, जिसका नाम था Roman Empire. इसकी राजधानी थी रोम। इसके बारे में हम बहुत कुछ डिटेल में पढ़ चुके हैं। मैंने एक प्लेलिस्ट बना रखी है Success Plus Academy के चैनल पे, आपको ये नज़र आ जाएगी, जिसमें हमने डिस्कस किया था कि रोम की स्थापना से ये जो साम्राज्य बना उस दौर में क्या कुछ हुआ। तो सबसे पहले तो मैंने डिस्कस किया था कि सात सौ तिरपन बीसी में anciet rome जो है सिटी, उसकी स्थापना की गई थी और सत्ताईस बीसी तक का जो दौर है वो रोमन रिपब्लिक का दौर माना जाता है। उसमें रिपब्लिक था, उसमें साम्राज्य नहीं था, तो उसको डिस्कस किया। उसके बाद साम्राज्य का कैसे उदय हुआ, तो जो प्राचीन रोमन साम्राज्य था जो कि सत्ताईस बीसी से शुरू होता है, उससे उसके फॉल तक की कहानी को हमने डिस्कस किया, जिसमें हमने यहाँ तक देखा था कि रोमन साम्राज्य दो भागों में बट गया। एक तरफ था वेस्टर्न Roman Empire और दूसरी तरफ था ईस्टर्न Roman Empire, जिसे बेजेंटाइन एम्पायर भी कहा जाता है। उसको हमने सेपरेटली पढ़ा था।
तो वेस्टर्न Roman Empire तो लगभग फिफ्थ सेंचुरी में खत्म हो चुका था, उसका तो डिक्लाइन हो चुका था, और ईस्टर्न Roman Empire या बेजेंटाइन एम्पायर जो है वो चौदहवीं शताब्दी तक चला है, तो उसको भी हमने डिस्कस कर लिया था, पंद्रहवीं शताब्दी तक सॉरी चला है। उसके बाद हमने इनका जो मिस्टिक रिलीजन था anciet rome का, ग्रेको रोमन रिलीजन जिसे कहा जाता है, जो कि एंशिएंट ग्रीस के रिलीजन से काफ़ी प्रभावित था, उसके बारे में हमने डिस्कस किया। उसके बाद हमने क्रूसेड्स के बारे में भी पढ़ा, और जो वेस्टर्न Roman Empire जिसका डिक्लाइन हुआ था फोर्थ फिफ्थ सेंचुरी में, उसके ऊपर जो जर्मेनिक ट्राइब्स का इन्वेजन हुआ, बहुत सारे इन्वेजन्स हुए थे जिसे बारबेरियन इन्वेजन्स कहा जाता है, उसके बारे में भी हमने डिस्कस किया है। तो काफ़ी कुछ ऑलरेडी हम Roman Empire और रोम के बारे में पढ़ चुके हैं। तो कई रूलर्स ने इसके ऊपर रूल किया, उसमें से एक थे Marcus Aurelius, जो कि ना केवल एक रूलर थे बल्कि एक दार्शनिक भी थे, और उनके दर्शन को भी पढ़ेंगे, उनकी पर्सनल लाइफ को भी पढ़ेंगे, उनके रूल को भी पढ़ेंगे कि किस तरह से उन्होंने रूल किया। तो Marcus Aurelius कौन थे? तो Marcus Aurelius जो हैं, इसके बारे में आपको मैं कुछ बातें तो ऑलरेडी बता चुका हूं। तो one of the most renowned Roman emperor थे, जिन्होंने पॉलिटिकल leadership को तो बहुत ही एफिशिएंटली संभाला ही, लेकिन साथ-साथ में उनके जो philosophical आइडियाज़ हैं वो भी बहुत ही पॉपुलर हैं, और आज भी 21वीं शताब्दी में हम उनके philosophical आइडियाज़ को पढ़ते हैं, क्योंकि उनके philosophical आइडियाज़ डायरेक्टली life के ऊपर जुड़े हुए हैं। अपनी ज़िंदगी को कैसे जीना है, संयम कैसे रखना है, जीवन जीने का तरीका क्या है, उसमें एथिकल वैल्यूज़ की क्या महत्वता है और लॉजिक की क्या महत्वता है, मतलब बेसिकली तर्क की क्या महत्वता है, उसके बारे में इन्होंने डिस्कस किया। तो एक रोमन aristocracy में 121 AD में इनका जन्म हुआ था, और 161 AD में 161 AD यानी सी जो कॉमन एरा हमारा चल रहा है, उसमें इन्होंने emperor का पद संभाला था। इनके साथ एक और को emperor भी थे जो इन्हीं के कहने पे उनको emperor बनाया गया था, तो उनकी भी हम बात करेंगे साथ साथ में। तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि कौन से क्षेत्र की हम बात कर रहे हैं, कहाँ के रूलर थे। तो यूरोप, मिडल ईस्ट वाला ये हिस्सा, एशिया वाला हिस्सा और अफ्रीका के हिस्से में फैला हुआ इतना बड़ा साम्राज्य था दोस्तों, जिसमें आज के समय बहुत सारे देश नजर आएंगे आपको। उस समय ये एक साम्राज्य हुआ करता था। तो यहाँ पे रूल करने वाले व्यक्ति थे ये। और ये जो दौर था इनका, इनका जो पीरियड था जिस दौर में इन्होंने रूल किया, उसमें बहुत सारी लड़ाइयाँ भी हुई, प्लेग भी आया। प्लेग बेसिकली, वैसे आप प्लेग को एक बीमारी के तौर पे देखते हैं तो वो बीमारी जो कि चूहों से फैलती है वो वाला प्लेग नहीं, प्लेग उस दौर में कहा जाता था एपिडेमिक्स को, पेंडेमिक्स को, जो बहुत बड़े क्षेत्र में फैल जाता है उसे प्लेग कहा जाता था। तो स्मॉल पॉक्स फैल गया था, स्मॉल पॉक्स बीमारी को ये लोग जानते नहीं थे, तो उसको सामान्य तौर पे प्लेग कहा गया। तो उस प्लेग ने बहुत से लोगों की जान ली और इकोनॉमिकली भी बहुत नुकसान हुआ उस समय रोम का। तो उसको कैसे मैनेज किया, wars को कैसे मैनेज किया, पॉलिटिकल टर्मोइल्स जो हुए उस दौर में, काफ़ी सारे टर्मोइल्स हुए, काफ़ी सारे रिवोल्ट वगैरह हुए, उनके साथ इन्होंने किस तरह से उनको डील किया। उसके साथ साथ इन्होंने stoicism के जो प्रिंसिपल्स हैं, stoicism को पढ़ेंगे, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फिलोसॉफी है। वेस्ट में इसकी शुरुआत हुई थी, ग्रीस में इसकी शुरुआत हुई थी, उसके बाद रोम में इसको काफ़ी प्रोटोनेज दिया गया और स्पेशली Marcus Aurelius ने इसके प्रैक्टिकल स्वरूप को अपनाया। तो ये एक ऐसी फिलोसॉफी है जो कि पर्सनल एथिक्स के बारे में बात करती है, inner tranquility के बारे में बात करती है और acceptance of fate के बारे में बात करती है कि अपना जो फेट है, अपना जो आप कह सकते हैं किस्मत है, डेस्टिनी है, उसको स्वीकार करने की बात कि क्या कंट्रोल किया जा सकता है और क्या कंट्रोल नहीं किया जा सकता। आप कहाँ पे पैदा होंगे, आपका पिता और आपकी मदर कौन होगा, ये आपके हाथ में नहीं है। तो बेसिकली वो फेट ही तो है, उसे हमें स्वीकार ही तो करना है। तो इस तरीके की चीज़ें, बेसिक चीज़ों को स्वीकार करना है जो आपके हाथ में नहीं है, और जो चीज़ें आपके हाथ में है, पर्सनली आपके हाथ में है, आप किस तरह से अपना जीवन जीवेंगे, आपकी एथिकल वैल्यूज़ क्या होंगी, उनके ऊपर फोकस करना है। ये इस तरीके की फिलोसॉफी है, काफ़ी कमाल की फिलोसॉफी है। कभी डिटेल में भी पढ़ेंगे कौन कौन से फिलोसोफर्स ने इसके ऊपर क्या काम किया है, लेकिन यहाँ पे हम फोकस करेंगे ओनली Marcus Aurelius के बारे में। तो इनकी जो लिगेसी है वो एक रूलर के तौर पे तो थी ही, लेकिन एक फिलोसोफर के तौर पे भी थी, और ये one of the last great ruler of Roman empire माना जाता है इनको, कि इनके दौर के बाद 180 AD में इनकी डेथ हुई, तो 180 AD के बाद का जो दौर है वो एक बहुत ही बड़ा turmoil का पीरियड था। उसके बाद डिक्लाइन शुरू हो गया था Roman Empire का, और one of the five, five great ruler good emperors में, में भी इनकी गिनती की जाती है। इनका जन्म हुआ था स्पेन वाले हिस्से में। स्पेन भी उस समय बेसिकली पार्ट तो Roman Empire का ही था, तो यहाँ पे इनका जन्म हुआ था, इसकी भी हम बात करेंगे, लेकिन यहाँ पे इन्होंने रूल किया। इनकी पर्सनल लाइफ और इनकी फिलोसॉफी के बारे में पढ़ने से पहले इनका एक कोट पढ़ते हैं। ये कोट क्या कहता है? ये कहता है the happiness of your life depend on the quality of your thought. आपकी जिंदगी में जो खुशी है, हैप्पीनेस है, वो आपकी क्वालिटी ऑफ थॉट्स के ऊपर डिपेंड करती है। आप जिस तरीके का जीवन जीना चाहते हैं और उसका प्रभाव पड़ेगा आपकी हैप्पीनेस के ऊपर। जिस तरीके के जितने पवित्र आपके विचार होंगे, और उस पवित्र विचारों में बहुत कुछ हो गया, उसमें आपके डिजायर्स भी हो गई, आपके एथिकल वैल्यूज हो गई हो गए, आपके मॉरल प्रिंसिपल्स हो गए, आप लॉजिकल वैल्यूज हो गई, आपका जस्टिस हो गया, जिस तरीके से आप चीज़ों के साथ बिहेव करेंगे वो पहले आपके थॉट में ही तो आता है, तो आपके थॉट्स के ऊपर ही आपकी हैप्पीनेस डिपेंड करती है। अब इनकी बर्थ, फैमिली और अर्ली लाइफ के बारे में बात कर लेते हैं। स्पेन में जन्म हुआ 26 अप्रैल 121 सीई में। एक एरिस्टोक्रेटिक पार्टिशियन फैमिली में बिलोंग करते थे। पार्टिशियन फैमिली मतलब बेसिकली पार्टिशियंस वो होते थे Roman Empire में जिनके पास कुछ पॉलिटिकल पद हुआ करते थे, रॉयल पद हुआ करते थे, इनको कुछ हिस्सा दिया जाता था, वहाँ पे इनके पास कुछ ऑटोनॉमी हुआ करती थी, तो उस जगह पे इनका जन्म हुआ। इनका बर्थ नेम जो था वो मार्कस एनियस वर्सेस था, जो इनके पिता का नाम भी था और इनका भी नाम था, तो मार्कस एनियस वर्सेस इनका पिता का नाम था। इनके ग्रैंडफादर और ग्रेट ग्रैंडफादर जो हैं वो भी एक अच्छी फैमिली से आते थे, सेनेटर्स की फैमिली से आते थे। उनकी मदर जो है जिनका नाम था डोमिटिया लुसीला, वो भी एक वेल्दी फैमिली से बिलोंग करती थी। तो बेसिकली एक पॉलिटिकल वेल्दी फैमिली से, एरिस्टोक्रेटिक फैमिली से बिलोंग करते थे।
और इनके पिता की जो डेथ है वो 124 सीई में हो गई थी, तो ये बहुत छोटे थे, मतलब तीन साल के थे उस समय इनकी डेथ हो गई थी। तो इन्होंने अपनी किताब मेडिटेशन में लिखा भी है कि इनको अपने पिता के बारे में याद नहीं है कि डायरेक्टली वो कैसे व्यक्तित्व थे, उनको बाकी के लोगों से पता चलता है, सेकेंडरी सोर्सेज से पता चलता है कि तुम्हारे पिता ऐसे थे, तुम्हारे पिता ऐसे थे, उन्होंने ये काम किया, ये ये चीज़ें हुई। तो उसके बाद नर्सेज और इनके ग्रैंड पेरेंट्स ने ही इनको पाला पोसा और बड़ा किया, ठीक। उसके बाद इनका जो परिवार था वो एनी वेरी फैमिली से बिलोंग करता था। इनकी क्लैन का नाम था बेसिकली एनी वेरी फैमिली, वहां से बिलोंग करते थे, जो कि उकुबी ऑफ इबेरियन बैक्टीरिया बेरेटिया वाला जो हिस्सा है यहीं पे बिलोंग करता था, ये बेरेटिया वाला हिस्सा यहाँ से बिलोंग करते थे ये। और इनका परिवार यहाँ पे काफ़ी सालों से था, इनके ग्रैंड ग्रैंडफादर के समय से था, और वहाँ से ये लोग जो है काफ़ी कुछ इनको पास पावर भी थी, पॉलिटिकल पावर भी थी। और कहा जाता है कि ये जो है इनका परिवार जो है वो नुमा पोम्पिलस नाम के एक लेजेंडरी किंग से जुड़ा हुआ था, जो कि शुरुआत में किंग रोमुलस जिन्होंने रोम की स्थापना करी थी उनके बाद के रूलर थे। तो नुमा पोम्पिलस जो कि एक लेजेंडरी किंग थे, लेजेंडरी इसलिए क्योंकि उनके बारे में कहानियां ही पता चलती हैं, उनके बारे में हिस्टोरिक एविडेंस हमें पता नहीं चलते, तो उनके परिवार से बिलोंग करते थे। ऐसी कहानियां Marcus Aurelius की फैमिली के बारे में भी कही जाती है। तो इनकी पैटर्नल लिनेज और इनकी मैटरनल लिनेज जो है, उनका जो परिवार है, वंश जो है, वो अच्छे बैकग्राउंड से आता था। ग्रैंडफादर जो थे जिनका नाम था मार्कस एनियस वर्सेस फर्स्ट, इनके ग्रेट ग्रैंडफादर का नाम था ये, फिर ग्रैंडफादर का मार्कस एनियस सेकंड, फिर इनके पिता का मार्कस एनियस थर्ड, और ये कौन हो गए Marcus Ennius versus fourth, fourth थे, लेकिन बाद में इन्होंने Marcus Aurelius नाम अपना लिया था, तो सीधा Marcus Aurelius नाम से इनको हम जानते हैं। मदर इनकी डोमिटी कैल्विला, या इनकी मदर का नाम दूसरा मैंने क्या बताया था आपको, डोमिटिया लूसियस जूनियर भी इनका, लूसिला जूनियर भी इनका नाम था, जो कि एक रोमन पैट्रिशियन फैमिली से ही बिलोंग करती थी। अब अगर हम बात करें रोम के रूलर्स की और उनकी डायनेस्टीज की, तो बहुत सारी डायनेस्टीज ने रूल किया। जूलियो क्लाउडियन डायनेस्टी की शुरुआत होती है 27 बीसी में, ऑगस्टस जो है वो उसी डायनेस्टी से बिलोंग करते थे। फिर फ्लेवियन डायनेस्टीज आती हैं, नरवा एंटोनियन डायनेस्टी जो आती है वो आती है, इसी डायनेस्टी से Marcus Aurelius भी बिलोंग करते थे। तो नरवा एंटोनी डायनेस्टी जो है इसने रूल किया था 96 सीई से 192 सीई तक। उसके बाद आगे बहुत सारी डायनेस्टीज ने यहाँ पे रूल किया। ये डायनेस्टीज आपको नजर आती हैं यहाँ पे, और यहाँ पे आपको 1261 तक की डायनेस्टीज नजर आती हैं। उसके बाद चौदह सौ तिरपन तक नजर आती हैं, सॉरी, जब ईस्टर्न रोमन साम्राज्य का पतन हुआ था वहां तक, जब फॉल ऑफ कॉन्स्टेंटिन पाइल पोल हुआ था, जब इस्लामिक इन्वेडर्स ने कॉन्स्टेंटिनोपल को कैप्चर कर लिया था और बाइजेंटाइन एम्पायर का भी अंत हो गया था। तो वहां पे कौन सी डायनेस्टी थी लाल लास्ट? पेलाईलोगन डायनेस्टी, वो डायनेस्टी यहाँ पे रूल कर रही थी। हमें बात करनी है मेनली किसके ऊपर? नरवा एंटोनियन डायनेस्टी के ऊपर। इसके रूलर थे और यहाँ पे आपको और भी रोमन emperors की टाइमलाइन नजर आ जाएगी जिसमें काफ़ी पॉपुलर रूलर्स की यहाँ पे बात हो रखी है। ऑगस्टस जो कि पहले रूलर थे जिन्होंने रोमन साम्राज्य की एक तरह से स्थापना करी, फाउंडेशन रखी, अपने आप को एम्परर घोषित किया। पहले सेनेट का सिस्टम हुआ करता था, उसके बाद यहाँ पे ये सिस्टम आ, आ गया, एम्पररशिप आ गई। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे रूलर्स नजर आते हैं जिसमें आपको फाइव गुड emperors की बात नजर आ रही है। इसमें एक Marcus Aurelius भी थे। नाम तो फाइव गुड emperors की आती है लेकिन इसमें छह रूलर्स थे, क्योंकि Marcus Aurelius ने अपने साथ लूसियस वर्सेस नाम के एक और व्यक्ति को भी अब को एम्परर रखा था, जो इनके एक तरह से रिलेटिव थे, मैट्रिमोनियल अलायंस के थ्रू इस इनसे जूनियर थे, लेकिन को एम्परर उनको रखा था। तो Marcus Aurelius और दूसरे जो हैं लूसियस वर्सेस, ये जो हैं ये दोनों क्या हैं, साथ में रहते हैं, साथ में एम्परर रहे थे, ये एक साथ दोनों एम्परर थे। तो इसमें आपको पांच ग्रेट एम्परर की बात आती है जिसमें नरवा, ट्राजन, हार्डियन, हार्डियन के समय पे इनका जन्म भी हो गया था। उसके बाद एंट, एंटोनियस पियस जिन्होंने इनको गोद लिया था Marcus Aurelius को, जो इनके एक तरह से फादर थे जिन्होंने इनको अडॉप्ट किया था। तो ये सब की बात आती है। ये पांच ग्रेट एम्परर थे जिनको गुड एम्परर कहा जाता है Roman Empire में। 96 से लेकर 180 सीई तक का था समय इसमें, ठीक है। तो सब की बारे में कुछ कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे रखी है। हमें बात किसके बारे में करनी है, Marcus Aurelius के बारे में। तो बहुत सारी डायनेस्टीज आई, उसमें से Marcus Aurelius जो हैं वो उन पांच ग्रेट गुड एम्परर में से थे जो कि किससे बिलोंग करते थे, कौन सी डायनेस्टी से बिलोंग करते थे, नरवा एंटोनी डायनेस्टी, ठीक। चलिए इनके बारे में पढ़ते हैं। और इनकी अर्ली लाइफ और एजुकेशन के बारे में अगर बात करें तो 132 सीई में, यानी कि ये कितने साल के थे, तकरीबन 11 साल के थे। तो उस समय इनको फिलोसॉफिकल टेक्सेस के बारे में पता चला और एक टीचर थे जिनका नाम था डियोजनेटस, डियोजनेटस जो थे उनको इनका प्राइवेट ट्यूटर बनाया गया। वो इनको घर आके होम ट्यूशन देते थे बेसिकली। उन्होंने इनको साइनिक फिलोसोफर्स के बारे में पढ़ाया। साइनिक फिलोसोफर्स वो फिलोसोफर थे जो कि बहुत ही सेंट जैसी लाइफ जीने के लिए आइडियाज़ को प्रमोट करते थे कि एक कैसे संत जैसी ज़िंदगी जी जाए, बहुत ही संयम के साथ, मिनिमम डिजायर्स के साथ। तो इससे वो बहुत इंप्रेस हुए और Marcus Aurelius ने सिनिक, सिनिक लाइफस्टाइल को अपनाया। साइनिक लाइफस्टाइल में जिसमें उन्होंने एक रफ क्लॉक जो कि एक फिलोसोफर पहनता है, बहुत ही बेसिक संत की तरह रहने लग गए, ग्राउंड पे सोने लग गए, बहुत ही सिंपल फूड खाने लग गए और सिंपल पोजीशंस इनके हुआ करते थे।
तो बेसिकली ये ऐसे व्यक्ति बन गए थे जो कि एक संत महात्मा जैसा होता है ना, तो बचपन में ही 11-12 साल का एक लड़का ऐसा कर रहा है, तो सोचिए कितनी बड़ी बात है। वो बचपन से, वो कहते हैं ना होनहार बिरवान के हो चीकने पात, वो बचपन में ही दिख जाता है। तो इस तरीके के थे। लेकिन इनकी मदर ने इंटरवीन किया और देखा कि ये तो बच्चा जो है जो आगे चल के राजा बन सकता है और इसको तो बहुत सारी पॉलिटिकल जिम्मेदारियों को भी संभालना है। उनको कन्विंस किया और कहा कि देखो ऐसा है कि तुम्हारी जिम्मेदारियां बहुत सारी हैं इस फिलोसॉफी को पढ़ने के अलावा भी, तो एक कैरियर को भी तुम्हें, कन्वेंशनल कैरियर को भी तुम्हें फॉलो करना है और ज़िंदगी के और रास्तों को भी अपनाना है, उनको भी समझना है। तो उस चीज़ को भी Marcus Aurelius ने समझा, लेकिन उन्होंने अपनी इस फिलोसॉफिकल भूख को कभी छोड़ा नहीं और वो पढ़ते रहे, अलग-अलग लोगों से पढ़ते रहे। फिर उसके बाद ऑरेलियस ने आगे चल के दो और टीचर्स से पढ़ाई हासिल की, शिक्षा हासिल करी, जिसमें एक थे हेरोडिलिस एटिकस और दूसरे थे मार्कस कार्निटस फ्रेंटो। फ्रेंटो इनके बहुत ही क्लोज टीचर थे, उनके साथ इनके अच्छे रिलेशंस भी थे, अच्छी फ्रेंडशिप भी थी। फ्रेंटो की जब डेथ हुई तो माना जाता है कि Marcus Aurelius बहुत ही गमीन हो गए थे, बहुत ही दुख में चले गए थे और काफ़ी समय तक वो शोक में रहे और उसकी वजह से कई लोगों ने सवाल भी पैदा किए कि एक Roman Empire का आने वाला वारिस जो हेयर बनने वाला है, डिक्लेयर्ड हो चुके थे तब तक, वो व्यक्ति इतना शोक मना रहा है तो वो तो एक कमज़ोर व्यक्तित्व हुआ, क्योंकि वो कहा जाता है ना कि मर्द रोता नहीं है, तो इस तरीके की बातें तो इतिहास में अलग-अलग दौर में थी ही। तो Roman Emperor जो है, रोम का सम्राट तो बहुत ही ताकतवर होना चाहिए, बहुत ही स्ट्रोंग होना चाहिए, लेकिन इनके जो फादर थे जिन्होंने इनको अडॉप्ट किया था, उन्होंने इनको समय दिया और कहा कि नहीं नहीं, इनके साथ अच्छे रिलेशन थे उनके, तो be the, be himself a man first, human first. ऐसा नहीं है कि वो एक राजा ही बनेगा, वो ह्यूमन बीइंग भी तो है, तो इंसान है तो उसे इंसान बने रहने दिया जाए, उसको डिस्टर्ब ना किया जाए। वो अपने दुख से निकलेगा तब अपने आप वो सारी जिम्मेदारियां निभा लेगा जो उसे निभानी है आने वाले समय में। कैसे बने थे वो आगे राजा, उसकी तो अभी बात हमें करनी है। उसके बाद कुछ ही समय बाद जब 12-14 साल के थे उस समय ऑरेलियस की एक बार सगाई हो गई थी। एक लड़की थी जिसका नाम था सिलोनिया फैबिया, जो कि एक पॉलिटिकल बैकग्राउंड से ही आती थी, लूसियस सेलोनियस कमंडस की फैमिली से आती थी, उनकी डॉटर थी वो, और आगे आने वाले उनके को एम्परर लूसियस वर्सेस की बहन भी थी। तो लूसियस वर्सेस की बहन के साथ उनकी इंगेजमेंट हो गई थी, लेकिन वो इंगेजमेंट आगे चल के टूट गई जब हैडियन जो रूलर थे उस समय के, उनकी जब डेथ हुई उसके बाद उनकी इंगेजमेंट टूट गई और फिर शादी किसी दूसरी लड़की से हुई थी, उसकी आगे हम बात करेंगे, जो उनकी क्वीन भी बनती है। फिर 136 सीई में, 136 सीई में एम्परर हैडियन जो है वो एक व्यक्ति कॉमंडस नाम का व्यक्ति होता है जिसका नाम था लूसियस सेनेसियस कमंडस, जिनकी बेटी के साथ इनकी एंगेजमेंट हुई थी, अभी मैंने आपको बताया, उनको अपना सक्सेसर नियुक्त करते हैं। अब क्यों करते हैं उसका एक क्लियर रीजन तो हमें पता नहीं चलता, लेकिन ऐसा माना जाता है कि हेडियन जो है वो बचपन से ही Marcus Aurelius को बहुत चाहते थे, बहुत पसंद करते थे, और हेडियन चाहते थे कि बड़ा होके Marcus Aurelius ही शासक बने, रोम का सम्राट बने। तो कोई भी ऐसा रास्ता जिसके थ्रू Marcus Aurelius राजा बन सकता था उसे वो अपनाना चाहते थे। लेकिन Marcus Aurelius तो अभी बच्चे थे, तो उन्होंने देखा कि कॉमंडस के साथ उनके अच्छे रिश्ते हैं, क्योंकि कॉमंडस की जो शादी है वो Marcus Aurelius की आंट के साथ हो रखा है जिनका नाम था फोस्टिना, उनके साथ शादी हो रखी है। तो उन्होंने कॉमंडस से ये कहीं ना कहीं वचन ले लिया था कि आगे चल के तुम कहीं ना कहीं Marcus Aurelius को अपना जो है हेयर या फिर अपना सक्सेसर अपॉइंट करोगे। ये बात हो गई थी। लेकिन कॉमंडस की 138 में ही डेथ हो गई और हेडियन की भी 138 में डेथ होती है, लेकिन हेडियन से पहले ही कॉमंडस की डेथ हो गई है। इसलिए हेडियन ने आगे चल के एनोनियस, एनोनियस पियस नाम के व्यक्ति को अपना सक्सेसर अपॉइंट किया, उनको सक्सेसर अपॉइंट किया और उसको अपॉइंट करने के बाद उनके बेटे ही थे, ये भी बेटे ही थे इनके, तो उनको अपॉइंट किया और कहा कि आगे चल के तुम्हें भी Marcus Aurelius को ही जो है अपना सक्सेसर अपॉइंट करना है। अब एनोनियस पियस ने पहले ही Marcus Aurelius और लूसियस वर्सेस जो आगे चल के एम्परर बनते हैं दोनों, उन दोनों को गोद ले लिया था और अपना सक्सेसर भी नियुक्त कर दिया था कि मेरे बाद जो भी मेरी पॉलिटिकल विरासत होगी उसको यही संभालेंगे। इसीलिए हैड्रियन ने पहले ही एंटोनियस पियस को अपना सक्सेसर अपॉइंट कर दिया। तो बेसिकली हैड्रियन इस चीज में पहले से सुनिश्चित थे कि आगे चल के मेरी जो विरासत है उसको तो Marcus Aurelius ही संभालेंगे, चाहे वो किसी रास्ते से संभालें, चाहे कॉमंडस के रास्ते से संभालें, चाहे वो एनोनियस पियस के रास्ते से भी संभाल सकते हैं। एनोनियस पियस भी एक अच्छे रूलर ही साबित हुए। उन्होंने काफ़ी एफिशिएंटली रूल किया, पूरे कंट्रोल रखा, पूरे साम्राज्य को उन्होंने चलाया, अपने रूल रेगुलेशंस के हिसाब से मैनेज किया बेसिकली, और वो एक रोल मॉडल बन के रहे किसके लिए? Marcus Aurelius को के लिए, जिन्होंने अपनी किताब मेडिटेशंस में ये बात का जिक्र भी किया है कि वो अपने अडॉप्टेड फादर को, जिन्होंने उनको अडॉप्ट किया, जिनका नाम क्या है एनोनी, एंटोनियस पियस, वो उससे बहुत प्रभावित थे, उनके काम करने के तरीके से और उनके एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन से काफ़ी प्रभावित थे। उसी दौरान Marcus Aurelius ने ये Marcus Aurelius एंटोनियस का टाइटल भी लिया था, क्योंकि पहले तो इनका नाम क्या था, अपने पिता के नाम पे ही था, तो मार्कस वर्सेस इनका नाम था, जो मैंने आपको बताया भी था। क्या नाम था इनका?
मार्कस एनियस वर्सेस, और वो भी फोर्थ। तो वो नाम इन्होंने त्याग के Marcus Aurelius का और टाइटल जो है वो ले लिया, क्योंकि इनको अडॉप्ट कर लिया था ऑरेलियस एंटोनियस पियास ने। अब एंटोनियस पियास ने Marcus Aurelius का ध्यान रखा, उनको पढ़ाया लिखाया और उनको कोर्टियर ड्यूटीज को पढ़ाया, लेकिन सब कुछ चीज़ें पढ़ाने के बावजूद भी उनका जो मेन ध्यान था वो फिलोसॉफिकल इंट्रोस्पेक्शंस की तरफ था कि उनको दार्शनिक बनना था। उनका ध्यान उन चीज़ों में इतना नहीं था कि वो वॉरफेयर को समझें, वो कोर्टियर ड्यूटीज़ को समझें। इसीलिए शायद आगे चल के Marcus Aurelius ने अपने साथ एक को एम्परर को रखा जो कि दूसरी चीज़ों में अच्छे थे, जैसे कि युद्ध कला में अच्छे थे, जो कि ल्यूसियस थे, आगे चल के इनके को वर्कर बने। जो इनका मेन ध्यान था फ्रेंटो और उनकी टीचिंग्स पे और सेक्रेटेरिएट ड्यूटीज़ के बारे में, कोर्ट लाइफ के बारे में। वो फ्रेंटो को लेटर भी लिखते रहते थे कि वो क्या सीख रहे हैं, क्या उन्होंने चीज़ें सीखी हैं अपने पिता से और अपने एक्सपीरियंस के थ्रू। उसके बाद पिता, मतलब जो अडॉप्टेड फादर हैं उनकी बात कर रहा हूं मैं, क्योंकि उनके खुद के पिता तो पहले ही उनकी डेथ हो चुकी थी जब वो तीन साल के थे। फिर उसके बाद कौंसिलशिप इनको मिली। कौंसुल जो होते थे एंशिएंट रोमन साम्राज्य में और पहले रोम में भी होते थे, तो कौंसुलशिप जो है वो इन्होंने हासिल करी। 140, 45, 61 में इनको कौंसुलशिप मिलती रही। और उसी दौरान 145 AD में इनका फाइनली जो है विवाह होता है एनीमिया गैलेरिया होस्टिना से। ये एक लेडी थी, इनके साथ इनकी शादी होती है। ये ताउम्र इनकी वाइफ रही और क्वीन भी रही। फिर 147 में इनको इंपीरियम एंड ट्रिब्यूटेरिया प्रोटेसिया जो वाला हिस्सा जो था वहां पे इनको एम्पररशिप दे दी, फॉर्मल पावर दे दी एम्पररशिप की। एक तरह से को एम्परर बन गए अपने फादर के समय ही, जूनियर एम्परर बन गए बेसिकली एंटोनियस पियास के दौर पे ही। उन्होंने इनको कहा कि तुम सीखो, तुम सीखो, मैं तो अभी राजा हूं ठीक है, लेकिन तुम मेरी तरह डिसीजन लोगे, कुछ चीज़ों पे तुम ही डिसीजन लोगे और तुम्हें एक एक्सपीरियंस मिल जाएगा कि आगे इस साम्राज्य को चलाना कैसे है। तो इस तरह से ये पावर में आए, राइज ऑफ पावर इस तरह से इनका हुआ। उसी दौरान ये दूसरी चीज़ें भी पढ़ रहे थे, फिलोसॉफी तो कंटिन्यू पढ़ रहे थे। तो अपोलोनियस ऑफ चाल्डेनोन और क्वेंटिनियस जूनियस रस्टिकस की फिलोसॉफी को इन्होंने पढ़ा, जो कि काफ़ी पॉपुलर प्रोमिनेंट stoic फिलोसोफर थे, stoic विचारधारा को प्रमोट करते थे। आगे हम और पढ़ने वाले हैं stoicism के बारे में, तो डिस्कस करेंगे। तो उस दौरान Marcus Aurelius काफ़ी हद तक stoic आइडियाज़ के मुरीद हो गए, stoicism को उन्होंने अपना लिया। हालांकि फ्रेंटो जो है वो पूरी तरीके से stoic नहीं थे, उनके कुछ अलग अपने विचार थे, stoic विचारधारा को भी वो कहीं ना कहीं मानते थे, लेकिन कुछ विचार उनके अलग भी थे। उनके ऑब्जेक्शंस के बावजूद Aurelius ने कंप्लीटली stoicism को अपना लिया, जो कि आगे चल के उनको एक एम्परर के तौर पे मदद भी करता है कि उनको अपना साम्राज्य कैसे चलाना है। तो वो stoic emperor बने, कैसे बने और क्या-क्या चीजें करी उसकी बात अभी हम करते हैं कि Aurelius the emperor कैसे थे, कैसे वो राजा रहे। तो मार्च 161 सीई में एंटोनियस पियस की डेथ हो जाती है। उस समय सेनेट जो है वो Marcus Aurelius को एक नए राजा के तौर पे इंस्टॉल करते हैं कि आप हैं अब नए एम्परर। तो हेडनियन का जो प्लान था वो सफल रहा। हेडनियन ने पहले ही ये सोचा था कि Marcus Aurelius आगे चल के रोम के सम्राट बनेंगे और वैसा हुआ भी। तो साथ ही साथ Marcus Aurelius ने एक इच्छा जाहिर करी कि ल्यूसियस वर्सेस को भी उनके साथ को एम्परर बनाया जाए, क्योंकि Marcus Aurelius का अपना एक स्पेसिफिक फील्ड ऑफ एरिया था जिसमें उनको पता थी चीज़ें, उसके philosophical आइडियाज़ थे भी कि किस तरह से एडमिनिस्ट्रेट करना है, लोगों को किस तरह से अपने साथ रखना है, बांध के रखना है, यूनाइट करना है, लेकिन उनको वॉरफेयर की टैक्टिक्स इतना नहीं पता था। वॉर लड़ने का कोई एक्सपीरियंस उनको था नहीं अपने जीवन में, जो कि किसको था, ल्यूसियस वर्सेस को। ल्यूसियस वर्सेस का साथ में होना उनके लिए काफ़ी फायदेमंद था, क्योंकि ल्यूसियस वर्सेस बाहरी आक्रमणों और आंतरिक रिवोल्ट्स को मैनेज कर सकते थे। तो उन दोनों को एम्परर बनाया गया। ल्यूसियस वर्सेस काफ़ी जूनियर थे और Marcus Aurelius की बातों को मानते भी थे, उनके अच्छे संबंध रहे आगे आने वाले समय में भी। हालांकि दोनों का लाइफस्टाइल काफ़ी अलग था। एक तरफ Marcus Aurelius जो कि बहुत ही संयम भरा साधारण जीवन जीने वाले व्यक्ति थे, और दूसरी तरफ लूसियस वर्सेस जो कि एक लग्जरी लाइफ लाइफस्टाइल जीने वाले व्यक्ति थे। उन्होंने किंग बनते ही, एम्परर बनते ही गरीबों को एड देना शुरू किया और मिलिट्री रिवॉर्ड्स देना शुरू किया, जिससे वो पॉपुलर हुए। उसके बाद इन्होंने फ्री स्पीच को प्रमोट किया, आर्ट, एजुकेशन और इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए कई तरीके के इन्होंने यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स किए, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स किए, करेंसी के ऊपर रिफॉर्म्स किए। तो इस तरह से चीज़ें हुई जिसकी वजह से ये काफ़ी पॉपुलर रूलर बन गए इस दौर में। ठीक, उसके बाद stoic प्रिंसिपल्स को तो ये चलते आ ही रहे थे, उनको तो अडहेयर कर ही रहे थे। और वर्सेस जो हैं वो एक ऐसे व्यक्ति थे जो कि मैंने आपको अभी बताया था कि इनके चरित्र के एकदम विपरीत, वॉर को जानते थे लेकिन साथ ही साथ एक लग्जरी लाइफस्टाइल जीने वाले व्यक्ति थे और काफ़ी उन्होंने पैसा खर्च किया अपनी लाइफ पे, जिसकी वजह से वो ऐसे इवेंट्स नजर आते हैं कि कुछ लोग उनको नापसंद करते थे, बहुत से लोग नापसंद करते थे। हालांकि Marcus Aurelius को ये तरीका पसंद नहीं था, लेकिन उन्होंने कभी भी उनके ऊपर कोई प्रतिबंध लगाया नहीं काफ़ी, ठीक है, क्योंकि उन्होंने ही उनको चुना था कि ये भी मेरे साथ एम्परर बनेंगे, को एम्परर बनेंगे, तो उन्होंने उसके ऊपर कोई प्रतिबंध ज़्यादा लगाया नहीं। अब Marcus Aurelius लोगों में काफ़ी पॉपुलर थे, काफ़ी लोग उनको पसंद करते थे, एक एक्सीलेंट एम्परर और एक फॉन्ड पुपिल के तौर पे जाने जाते थे और अपनी वाक्पटुता के लिए भी माहिर थे। लोग उनकी बातों को सुनते भी थे, जिसको पसंद करते हैं उसकी बात को सुनेंगे, लेकिन साथ ही साथ उसकी बातों में वजन भी तो होना चाहिए। तो वो एक इलोक्वेंट थे और रियोटिक उनके पास स्किल थे, जिससे वो अपने कमजोर तर्क को भी मजबूती से पेश करने में सक्षम थे। हालांकि उनके तर्क भी काफ़ी मजबूत थे, तो वो एक अच्छे वक्ता और एक अच्छे राजा के तौर पे सफल रहे। उसके बाद चीजें बदली। साल 161 से ही 166 के बीच में वॉर चलना शुरू हुआ परथिया के साथ। अब ये परथिया क्या है, इसका इतिहास तो हम वैसे पढ़ चुके हैं, पर्थियन एम्पायर, ससेनिड एम्पायर और इन ईरानियन एम्पायर्स के दौर में हमने बहुत कुछ पढ़ा है। तो पर्थियन एम्पायर और रोमन साम्राज्य की सीमाएं लगती थी, अर्मेनिया वाला हिस्सा इनके बफर में था। तो यहाँ पे पर्थियन एम्पायर के एक राजा जिसका नाम था वोलोगसेस फोर्थ, इसने अटैक कर दिया था अर्मेनिया पे, जो कि रोम के प्रोटेक्शन के अंडर थी। रोमन प्रोविंस सीरिया को भी उस दौर में इन्होंने इग्नाइट किया, किसी भी तरीके से वो किया, अशांत कर दिया और उसमें रिवोल्ट हो गया। उसमें भी कहीं ना कहीं परथिया का हार था। तो इस तरह से चीज़ें हुई। तो इसी दौरान वर्सेस जैसे व्यक्ति की ज़रूरत थी कि इसके पास अच्छा खासा एक्सपीरियंस था, ऑरेलियस के पास इतना एक्सपीरियंस नहीं था। तो लूसियस वर्सेस ने इस कैंपेन को लीड किया और ये वॉर जो है आगे आने वाले पाँच साल तक चला, जिसमें कभी पर्थियंस की जीत हो रही थी किसी बैटल में और किसी बैटल में रोमन्स की जीत हो रही थी। फाइनली जो है ये जो लड़ाई है ये खत्म होती है एक सौ छियासठ सीई में, जिसमें रोमन्स की विक्ट्री होती है, रोमन्स जीत जाते हैं। इसमें क्रेडिट जो है वर्सेस को भी दिया जाता है, लेकिन एक बहुत ही योग्य जर्नल थे इनके, मिलिट्री जनरल थे, जिनका नाम था गैसियस एविडियस सेसियस। इनका भी काफ़ी महत्वपूर्ण रोल रहा। इन्होंने कई सारे मिलिट्री कैंपेन्स को लीड किया, जिसकी वजह से वो पर्थियन एम्पायर को हरा पाए और ये जो क्षेत्र है, जो बफर जोन वाला क्षेत्र है, अर्मेनिया वाला जो क्षेत्र है, इसको ये जीत पाए और इवन पर्थियन एम्पायर की भी काफ़ी टेरिटरी को इन्होंने जीत लिया था। तो पर्थियंस के साथ इनकी जो लड़ाई है और जो कॉन्फ्लिक्ट है वो कंटिन्यूस चलता रहा। और ये जो क्षेत्र आपको नज़र आ रहा है इस मैप में आप देखिए, वर्ल्ड हिस्ट्री और का ये थ्रू ये हमने मैप हासिल किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कई सारी इनके बीच में लड़ाइयाँ हुई, इस क्षेत्र में काफ़ी सारी लड़ाइयाँ हुई, जिसमें कभी रोमन्स इधर आगे बढ़ जाते थे और कभी पर्थियंस आगे बढ़ जाते थे। इस तरह से चीज़ें थी। ये सेकंड सेंचुरी की बात है, जिस दौर की मैं बात कर रहा हूँ, Marcus Aurelius का जो दौर था उस दौर की बात है। तो रोमन रिपब्लिक के दौर से ही पर्थियन एम्पायर था और उनके साथ उनके टकराव थे, लेकिन फिर Roman Empire बन गया तो और टकराव बढ़ने लग गए, क्योंकि एम्पायर का मकसद ही होता है, एक एम्पायर, एक किंगडम जो है वो एक्सपांशन हमेशा चाहता है। तो पर्थियंस भी चाहते थे और रोमन्स भी चाहते थे, तो दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होना तो तय था। अब वर्सेस जो है वो कैंपेन्स के लिए बाहर थे, तो उस समय ऑरेलियस जो है, Marcus Aurelius रोम को मैनेज कर रहे थे, वहाँ के अकाउंट्स, वहाँ की ड्यूटीज़, वहाँ के कोर्ट केसेस, लॉज को कैसे पास करना, इन तमाम तरीके की चीज़ों को वह जो है संभाल रहे थे। उन्होंने बहुत सारे कोर्ट केसेस को रिव्यू किया, कई सारे कानून पास किए जो रोम की सभी क्लासेस के लिए बेनिफिशियल थे। तो उस दौरान उन्होंने काफ़ी सारी इस तरीके से चीज़ें करी ताकि रोम जो है वो आंतरिक तौर पे भी मजबूत हो और सभी क्लासेस के साथ एक तरीके से न्याय हो। लेकिन उसी दौर का एक वाक्य ऐसा भी है जिसकी वजह से Marcus Aurelius के ऊपर एक धब्बा लगता है और कहा जाता है कि Marcus Aurelius ने क्रिश्चियनिटी के फॉलोअर्स को, यानी कि ईसाई धर्म के लोगों का प्रोसिक्यूशन किया, उनको टारगेट किया, उनको मारा और उनको जो है उनको शोषित किया। हालांकि ये जो बात है इसको मॉडर्न स्कॉलर्स नहीं मानते। उनका मानना है कि देखिए ऐसा है कि क्रिश्चियनिटी का जो प्रोसिक्यूशन है Roman Empire में वो डायरेक्टली Marcus Aurelius ने नहीं किया। इवन Marcus Aurelius और इनके पिता एंटोनियस पियस ने तो कुछ ऐसे इडिक्ट्स को इश्यू किया था जिससे क्रिश्चियंस को प्रोटेक्शन मिल सके। ये बात मॉडर्न स्कॉलर्स मानते हैं और कई लोग ऐसा मानते हैं। हालांकि क्रिश्चियंस का प्रोसिक्यूशन उस दौर में हो रहा था, लेकिन वो हो किसके थ्रू रहा था, ऐसा माना जाता है कि वो जो प्रोसिक्यूशन हो रहा था वो रीजनल गवर्नर्स के थ्रू हो रहा था, क्योंकि रोम जो है वो अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग सेनेट्स और अलग-अलग गवर्नर्स के द्वारा रूल किया जाता था। तो अलग-अलग जगह आप देखेंगे सेनेटोरियल प्रोविंस भी थे, इंपीरियल प्रोविंस भी थे। तो ये जो सेनेटोरियल प्रोविंस थे और इंपीरियल प्रोविंस थे, यहाँ पे अलग-अलग जो गवर्नर्स हुआ करते थे उनके द्वारा इनको जो क्रिश्चियनिटी के मानने वाले लोग थे उनको प्रोसिक्यूट किया जाता था। प्रोसिक्यूट क्यों किया जाता था? क्योंकि उस समय रोम का अपना अलग रिलीजन था, ग्रेको रोमन रिलीजन था, जिसमें अलग देवताओं की पूजा होती थी, अलग तरीके का था, वो पॉलिथिस्टिक रिलीजन था। क्रिश्चियनिटी मोनोथिस्टिक रिलीजन है जिसमें एक ईश्वर की धारणा की बात होती है। तो कई सारे रीजन थे और आप जानते हैं कि जीसस क्राइस्ट का क्रूसिफिकेशन भी एक रोमन गवर्नर के दौर में ही हुआ, रोमन गवर्नर ने ही करवाया था। तो वो तो आप जानते हैं कि क्रिश्चियनिटी का कंटिन्यूअसली चलता रहा है, Roman Empire के साथ कॉन्फ्लिक्ट चलता रहा। लेकिन बाद में रोमन एम्परर कॉन्स्टेंटाइन पायल के समय पे क्रिश्चियनिटी को अपनाया गया और उसके बाद स्टेट रिलीजन भी बनाया गया। तो वो चीज़ें तो बाद में हुई हैं, लेकिन रिलीजियस प्रोसिक्यूशंस तो होते ही रहे रोमन साम्राज्य में। यहूदियों के साथ भी हुए हैं कई बार और कई बार क्रिश्चियनिटी के साथ भी हुए हैं, तो वो चीज़ें आप देख पाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे कोई ऐसा रिकॉर्ड नहीं पता चलता कि जहाँ पे Marcus Aurelius ने उन प्रोसिक्यूशंस को रोका हो या फिर खुद डायरेक्टली ऑर्डर दिया हो कि क्रिश्चियनिटी के प्रोसिक्यूशन की बात उन्होंने कही हो। तो ऐसा कहीं पे भी क्लियर हमें ना तो ये मेंशन लगता है कि उन्होंने क्रिश्चियनिटी के लोगों का प्रोसिक्यूशन किया और ना ही क्लियरली ये पता चलता है कि उन्होंने उसको रोका। ये बात जरूर पता चलती है कि उनके दौर में भी, उनके पहले के दौर में भी, उनके दौर के बाद भी क्रिश्चियन रिलीजन को मानने वाले लोगों का प्रोसिक्यूशन वहां पे हुआ है। ठीक है, ये बात है। उसके बाद एक सौ छियासठ सी के दौर तक परथिया के साथ जो वॉर था वो तो समाप्त हो चुका था, उसको रोमन साम्राज्य जीत भी चुका था। 145 में उनकी शादी भी हो चुकी थी, उनके कई बच्चे भी हो चुके थे। ऐसा माना जाता है कि Marcus Aurelius की जो बीवी थी फॉस्टिना, उनके साथ उनके 13 बच्चे थे। हालांकि ज़्यादातर बच्चे जो हैं वो अर्ली एज में ही उनकी डेथ हो गई थी, यंग थे तभी डेथ हो गई थी। और कोमोडस जो उनके बेटे थे वो आगे चल के रूलर बनते हैं, जो कि एक अनपॉपुलर रूलर के तौर पे गए जाने गए इनके बेटे कोमोडस, उनकी भी हम आगे बात करेंगे थोड़ी सी। अब Marcus Aurelius emperor बन चुके थे, 5-6 साल का समय भी हो चुका था, परथिया को भी हरा दिया था। लेकिन अब एक और चुनौती इनके सामने आई, वो थी जर्मेनियन ट्राइब्स की। जर्मेनियन ट्राइब्स जिनको कहा जाता था बेसिकली क्या, बारबेरियन ट्राइब्स। बारबेरियंस किसको कहा जाता था? ग्रीस में, एंशिएंट ग्रीस में, रोमन साम्राज्य में भी और ग्रीक एम्पायर में भी वो लोग जो कि उनकी भाषा नहीं बोलते थे उनको बारबेरियन बोला जाता था। बारबेरियंस वो माने जाते थे ग्रीस में जो कि पर्शियंस थे मेनली। पर्शियंस को रोमन, ग्रीस की भाषा जो ग्रीक है वो लैंग्वेज नहीं आती थी, उनको बारबेरियन बोलते थे। आपस में लड़ाइयाँ होती थी तो उनको बारबेरियन कहा जाता था। रोम के समय पे जो बाहर, बाहर के जर्मेनियंस थे जिन्होंने इनके ऊपर अटैक किए उनको बारबेरियन कहा जाता था। तो इन बारबेरियंस ने या जर्मेनिक ट्राइब्स की अलग अलग ट्राइब्स ने इनके ऊपर अटैक किए। इवन कई बार पर्शियंस ने भी इनका सपोर्ट किया। पर्शियंस जो थे उस समय और पार्थियंस जो थे उन्होंने भी इनका सपोर्ट किया। और ये बार बार जो है रोमन साम्राज्य की सीमाओं को लांघते थे और उनके ऊपर अटैक करते थे। दानुबे वाला जो क्षेत्र था, नॉर्दर्न हिस्सा जो था इनका, यहाँ वाला जो हिस्सा है, इसके ऊपर अटैक करते थे। समटिया और ये जो जर्मेनियन मैग्ना था, यहाँ से नॉर्दर्न हिस्सों के ऊपर अटैक किया जाता था बार बार। तो इसको मैनेज करने के लिए Marcus Aurelius ने अपनी सेना को का साथ दिया। वन सेवेंटी, वन सिक्सटी सेवन में ऑरेलियस ने खुद जाके वर्सेस को ज्वाइन किया और वहाँ पे वो जाके देख रहे थे कि किस तरह से कहाँ कहाँ से इन्वेजन हो रहे हैं और कैसे लॉ एंड ऑर्डर को रिस्टोर किया जाए और सीमाओं को कैसे सुरक्षित किया जाए। ये लड़ाइयाँ काफ़ी लंबे समय तक चली और ये लड़ाइयाँ जो हैं इन्हीं लड़ाइयों में यहाँ से नहीं, ये आगे चल के पाँचवीं शताब्दी तक चली हैं। तो मैंने आपको अभी मैप में दिखाया कि ये सौ सी से लेके पाँच सौ सी तक के बीच का देखिए कि उन्होंने भी अटैक किए, ऑस्ट्रोगोथ ने भी किए, वेंडाल्स ने भी किए, गोथ्स ने भी किए, इन बहुत सी जर्मेनियन ट्राइब्स ने इनके ऊपर अटैक किए, जिसकी वजह से ये जो वेस्टर्न रोमन साम्राज्य है इसका तो अंत ही हो गया था। तो इसको तो पूरी तरह से कैप्चर कर लिया था फिफ्थ सेंचुरी आते आते। तो वो चीज़ आपको पता होगी, वो मैंने आपको उस वीडियो में भी पढ़ाया जिसमें हमने जर्मेनियन ट्राइब्स ने किस तरह से अटैक किया था और किस तरह से इन्वेड किया था रोमन्स को और कैसे उसका अंत हुआ, उसकी हमने उस वहाँ पे डिस्कशन किया है। तो 160 के दशक में यहाँ पे नॉर्दर्न फ्रंटियर के ऊपर कई सारी लड़ाइयाँ हुई और उस लड़ाइयों के पीछे कई कारण भी थे। एक तो भ्रष्ट ऑफिसर्स जो कि जिनको अच्छा खासा पैसा मिल गया था वो भ्रष्ट हो रहे थे, वो अपना दल बदल रहे थे, ब्राइबरी कर रहे थे और इक्विपमेंट्स के ऊपर, वॉर इन वॉर के ऊपर ध्यान नहीं देके और अपने पर्सनल अपने मोटिव्स के ऊपर उनका ध्यान होने लग गया था। यहाँ पे जो गवर्नर्स थे वो भी भ्रष्ट हो चुके थे, वो अपने लोगों को आर्मी में भर्ती कर रहे थे, आर्मी उनके हिसाब से चलती थी। तो गवर्नेंस जो है वो सेंट्रल गवर्नेंस जो है वो थोड़ी कमज़ोर हो गई। एक तरफ Marcus Aurelius कहीं ना कहीं डिसेंट्रलाइज करना चाहते थे अपने रोमन साम्राज्य को, चाहते थे कि सबके हाथ में पावर हो, सब मैनेज करें, हमारे साम्राज्य को चलाएं, सेनेट के पास पावर हो, लेकिन उसका कहीं ना कहीं नुकसान भी हुआ कि साम्राज्य जो है वो उनके हाथ में पूरा रहा नहीं उसकी कमान। तो जर्मेनियन ट्राइब्स और नोमेडिक लोगों के जो रेड्स थे कंटिन्यूसली नॉर्दर्न बॉर्डर्स पे, उसकी वजह से जो है साम्राज्य कहीं ना कहीं वीक पड़ता गया। हालांकि Marcus Aurelius के टाइम तक ऐसा नहीं है कि साम्राज्य को कोई बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया, लेकिन वो नीतियाँ जिसकी वजह से उन्होंने लोगों को अधिकार देने की कोशिश करी, उसकी वजह से अधिकार तो दिए लेकिन लोग भ्रष्ट हो गए, उनका नुकसान हुआ कहीं ना कहीं। छत्तीस इन्वेजन हुआ जर्मेनियन सुपीरियर्स की तरफ से। एक सौ छियासठ के दौर तक कई सारी यहाँ पे लड़ाइयाँ हो चुकी थी, बहुत सारी लड़ाइयाँ हो रही थी और उसके बाद ये लड़ाइयाँ ख़त्म भी हुई और कई रिवोल्ट भी हुए।
लड़ाइयाँ खत्म हुई मतलब एक बार की लड़ाई खत्म हो जाती थी, फिर दूसरी जगह शुरू हो जाती थी, फिर तीसरी जगह शुरू हो जाती थी, तो ऐसे चीज़ें थी। तो उन्हें बार बार जो है अपनी सेना का अड्डा भी बदला कि वही कैसे भी मैनेज किया जाए। देखिए एक मूवी भी बनी है इसके ऊपर, आपने मूवी देखी हो ग्लेडिएटर, बहुत ही खूबसूरत मूवी है हॉलीवुड की है। रशल क्रो ने इसमें एक ग्लेडिएटर का रोल अदा किया है और एक वो मिलिट्री जनरल थे यहाँ पे, इन्होंने Marcus Aurelius का यहाँ पे रोल अदा किया है। तो ये जो यहाँ पे व्यक्ति हैं रसल क्रो, इन्होंने यहाँ पे मूवी में तो इनका नाम रखा गया मैक्सिमस डेसिमस मेरिडियस, लेकिन एक्चुअल में नाम था मार्कस नोनियस मैक्रीमस मैक्रिनस। ये एक बहुत ही एक्सपीरियंस मिलिट्री लीडर थे। इन्होंने इन जर्मनिक ट्राइब्स के ऊपर कई सारे कैंपेन किए और जर्मेनियन ट्राइब्स को हराया और बेसिकली काफ़ी हद तक इन्होंने नॉर्दर्न बॉर्डर को सिक्योर कर दिया था और इनके अच्छे गहरे संबंध थे Marcus Aurelius के साथ। और मूवी में तो ऐसा दिखाया गया है कि Marcus Aurelius खुद ये चाहते थे कि उनका बेटा कोमोडस ना बन के मैक्सिमस डेसिमस मेरिडियस, ये जो मार्कस नोनियस मेरिनस है, ये आगे चल के सत्ता को संभाले, ये राजा बने। और इसकी वजह से कहीं ना कहीं Marcus Aurelius की उनके बेटे कोमोडस ने हत्या तक कर दी थी। हालांकि हिस्टोरिकल एविडेंस इसके उतने मिलते नहीं हैं, अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग तरीके के जिक्र होते हैं। नॉर्मली कहा जाता है कि वो नेचुरल कॉजेज और किसी बीमारी की वजह से उनकी डेथ हुई थी। लेकिन ये जो फिल्म ग्लेडिएटर में दिखाया गया है Marcus Aurelius का ओरा और उनके मिलिट्री जर्नल मार्कस नोनियस मैक्रिनस का ओरा, वो बहुत कमाल का है, वो आपको जरूर देखनी चाहिए, बड़ी अच्छी मूवी है, वॉर के ऊपर बनी। और इस तरीके की जो फिल्में बनती हैं हिस्ट्री के ऊपर और वॉरफेयर के ऊपर, रोमन साम्राज्य के जैसे बड़े साम्राज्यों के ऊपर, उसमें से वो बहुत अच्छी मूवी है, देखनी चाहिए, मैं तो ऐसा ही कहूँगा आपको। तो 169 सी में लूसियस वर्सेस की डेथ हो जाती है इसी के बाद। अब ये एक इनके लिए बड़ी क्षति थी क्योंकि इनके को एम्परर थे वो और अच्छे मिलिट्री लीडर भी थे, मिलिट्री टैक्टिक्स को जानते थे। और माना जाता है कि मोस्ट लाइकली वो प्लेग की वजह से मारे गए। प्लेग के बारे में आगे बात करेंगे, इनके दौर में जो प्लेग आया था। तो उनके जो ट्रूप्स थे वो रोम आ गए वापस और ओरेलियस ने अब अकेले रूल करना प्रारंभ कर दिया। अब उनके को एम्परर की तो डेथ हो गई थी। उसके बाद उन्होंने अपनी बाकी बची हुई ज़िंदगी जर्मेनियन ट्राइब्स के साथ लड़ते झगड़ते ही बिताई और मेडिटेशन उसी दौरान उन्होंने लिखे। मेडिटेशंस के बारे में जो किताब लिखी उन्होंने, बारह जिसके भाग हैं, उस वो भी उसी दौरान लिखे। अपनी लाइफ के बारे में, अपने एक्सपीरियंसेस के बारे में, कैसे लाइफ को जीना चाहिए, इन चीज़ों के बारे में उन्होंने लिखा। ठीक, अब लीगल एडमिनिस्ट्रेशन और लीगल और एडमिनिस्ट्रेशन वर्क उन्होंने कैसे किया, तो Marcus Aurelius ने अपना जीवन एक एम्परर के तौर पर लीगल मैटर्स को सुलझाने में ही ज़्यादा बिताया, क्योंकि उससे पहले इनके जो को एम्परर थे लूसियस वर्सेस, वो तो आंतरिक और बाहरी आक्रमणों को संभाल ही रहे थे, तो इन्होंने लीगल मैटर्स के ऊपर फोकस किया।
एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर फोकस किया। इन्होंने इंपीरियल एडमिनिस्ट्रेशन को बेहतर बनाने के लिए बहुत सारे कानून पास करवाए और जो प्रोफेशनल जूरिस्ट थे उनको हायर किया, जो हाईली प्रोफेशनल जूरिस्ट है उनको साथ में हायर किया और उनकी एक्सपर्टीज़ के आधार पर इन्होंने कानून बनवाए और सबकी अप्रोच ली। और ये उनका मानना था कि जो इम्पीरियल प्लेस है, पैलेस है, जो इनका महल है, वो तो सेनेट को बिलोंग करता है, उनको नहीं, और पैलेस के ऊपर तो उन लोगों को रहना चाहिए और वही लोग जो है वो सही मायने में एडमिनिस्ट्रेट कर रहे हैं और इस साम्राज्य को चला रहे हैं। एब्सोल्यूट अथॉरिटी को वो सपोर्ट नहीं करते थे, वो मानते थे कि डिसेंट्रलाइजेशन होना चाहिए पावर का, एक राजा ही सब कुछ निर्णय ले, ये भी बात सही नहीं है क्योंकि वही सबसे ज़्यादा ज्ञानी तो नहीं हो सकता। तो इस तरीके की चीज़ें ये मानते थे। साथ ही इन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन को और इकोनॉमी को मजबूत करने के लिए इनका जो सिल्वर कॉइन था जिसका नाम था डिनारियस, जो दिनार जैसा था, डिनारियस जो था, उसको भी सिल्वर को प्योरीफाई किया ताकि और अच्छा उनका कॉइन बन सके। लेकिन बाद में जब इकोनॉमिक हालात थोड़े बिगड़े तो उसको वापस थोड़ा वापस इम्प्योर करना पड़ा ताकि कैसे भी कैसे साम्राज्य चले तो सही, क्योंकि सिल्वर की कमी हो जाएगी अदरवाइज तो। उसके बाद इन्होंने हैन चाइना और उसके साथ ट्रेड भी किया और उसी दौरान प्लेग का भी देखने को मिलता है आपको। तो हान चाइना जो है, हैन डायनेस्टी जो थी चाइना में, वो यहाँ पे थी, इधर रोमन साम्राज्य था और इसके साथ सिल्क रूट और अलग-अलग रास्तों के माध्यम से ट्रेड होते थे। भारत के साथ भी ट्रेड होते थे, कुषाण साम्राज्य था उस दौर में, आपको पता होगा। तो कुषाण साम्राज्य के साथ और हन एम्पायर ऑफ चाइना के साथ इनके ट्रेड रिलेशंस थे, ट्रेडिंग करते थे ये आपस में। और पता चलता है कि हैन कोर्ट के अंदर, हैन डायनेस्टी के कोर्ट के अंदर रोमन ट्रेवलर गए थे। उन्होंने बताया था कि वो एक एंडून नाम के राजा की तरफ से आए हैं, उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो वो एंडून में मोस्ट प्रोबेबली Marcus Aurelius ही होंगे या फिर एंटोनियस पियस होंगे, क्योंकि वो 166 की बात है तो 166 में तो Marcus Aurelius ही थे, या फिर एंटोनियस उनसे जस्ट 166 से 161 तक तो एंटोनियस थे, तो एंटोनियस की भी बात हो सकती है। तो बेसिकली इनके रिश्ते थे चाइना के साथ, उस समय की चाइना की हान डायनेस्टी के साथ। और रोमन आर्टिफैक्ट आर्टिफैक्ट्स जो हैं और ग्लासवेयर्स जो हैं, कई ऐसी चीज़ें जो गोल्डन मेडेलियंस जो वगैरह हैं, वो चाइना के अलग अलग हिस्सों में मिले भी हैं जहाँ पे हान डायनेस्टी का रूल था। तो ये पॉसिबल यहाँ से इंडिकेट करता है कि रोमन ट्रेड हुआ करता था चाइना के साथ। रोमन कॉइन्स भी जो हैं वो मिले हैं उस जगह पे चाइना में, तो वहाँ से भी हमें पता चलता है कि ट्रेड कनेक्शंस उनके साथ थे। लेकिन फिर चीज़ें बदली। 165 और 66 के आसपास एक प्लेग फैला जिसका नाम था एंटोनियन प्लेग। एंटोनियन प्लेग का बेसिकली मतलब था कि एक बीमारी जिसके बारे में लोगों को पता तो था नहीं, वो एक महामारी थी जो कि पूरे साम्राज्य में फैल रही थी और वो बीमारी माना जाता है कि वो स्मॉल पॉक्स ही थी। स्मॉल पॉक्स एक डिजीज़ थी, बाद में तो इसकी वैक्सीन बन गई, लेकिन ये उस दौर में बहुत ही खतरनाक बीमारी थी जिसने यूरोप की बहुत सी पॉपुलेशन को ख़त्म किया है पहले भी, और अमेरिकी महाद्वीप की तो बहुत बड़ी पॉपुलेशन को खा गई थी ये बीमारी। पता है आपको ये बात, जब अमेरिकी महाद्वीप पर महाद्वीप पर यूरोपियन ही लेके गए थे स्मॉल पॉक्स को अपने साथ और लेके गए तो उससे बहुत बड़ी आबादी खत्म हो गई। तो ये स्मॉल पॉक्स काफ़ी पुरानी बीमारी थी, तो एक सौ पैंसठ छियासठ के आसपास मेसोपोटामिया में ये शुरुआत हुई इसकी और उसके बाद ये फैलती चली गई। रोमन साम्राज्य को इसने जकड़ लिया और रोमन साम्राज्य में बहुत से लोग मारे गए। बहुत सी इसके बारे में चीज़ें पता चलती हैं कि ऐसी बीमारी आई कि पचासों पचासों के लोगों को एक साथ दफनाया जा रहा था क्योंकि कोई तरीका नहीं था, लोग मैनेज नहीं कर पा रहे थे, इतने लोग मर रहे थे, छोटे बड़े बड़ी अमीर गरीब सब मर रहे थे। इनके को emperor भी तो मारे गए उसमें। तो उस दौरान रोमन, रोम ने बहुत दुख का सामना किया। इसमें इनकी इकोनॉमिक लॉस भी हुए, बहुत बड़े इकोनॉमिक डैमेज हुए जब रोम का चाइना के साथ भी ट्रेड जो है उस समय बंद हो गया। South east China, Indian Ocean में इनकी जो मैरीटाइम एक्टिविटीज़ थी वो ऑलमोस्ट बंद हो गई। तो ये दौर भी झेला और Marcus Aurelius ने इसको भी फेस किया, इसमें भी उन्होंने अपने जीवन के कुछ एक्सपीरियंसेस को हासिल किया। फिर फाइनली बात करते हैं इनके मेडिटेशंस, जो इनकी फिलोसॉफी है उस फिलोसॉफी के बारे में पढ़ते हैं, मेडिटेशंस के बारे में पढ़ते हैं और क्या इनके विचार थे दर्शन के ऊपर। तो ये जो किताब है मेडिटेशंस, ये एक नोटबुक थी बेसिकली इनकी, एक तरीके की डायरी आप मान लीजिए जो ये अपने साथ रखते थे, लिखते थे कंटिन्यूसली। जब जर्मनी ट्राइब्स के साथ इनकी कॉन्फ्लिक्ट चल रहे थे तब, जब भी अपने साम्राज्य में थे, बाहर जाते थे तब लिखते थे मेनली। तो एक सौ इकहत्तर से एक सौ पचहत्तर के बीच में शायद ये बुक इन्होंने लिखी होगी मेनली, ये माना जाता है जो सेंट्रल यूरोप के बीच में इनके कैंपेन्स चल रहे थे उस दौरान इन्होंने ये किताब लिखी। बारह भाग थे इसके और पहली बार जो इसका मेंशन मिलता है वो मिलता है थेमिस्टियस की तीन सौ चौंसठ सी में उन्होंने इसके बारे में जिक्र किया था। उसके बाद आगे चल के नौ सौ सी में अथरेटस ने इसको रिकॉर्ड किया, एक इसकी मैन्युस्क्रिप्ट को, एक लॉस्ट मैन्युस्क्रिप्ट को। और जो आज के समय हमें प्रिंटेड एडिशन मिलता है वो पंद्रह सौ अट्ठावन में फिफ्टीन फिफ्टी एट के दौरान वेटिकन मैन्युस्क्रिप्ट को इंटरप्रेट करके उसके अलग अलग में उसको मैनिपुलेट करके मैन्युस्क्रिप्ट को इंटरप्रेट करके लिखा गया और उसके अलग अलग भाषाओं में इसका ट्रांसलेशन हुआ। तो ये जो मेडिटेशंस नाम की जो किताब है ये बेसिकली इनकी एक डायरी है, उसमें उन्होंने अपनी लाइफ के एक्सपीरियंसेस और ज़िंदगी जीने के तरीकों के ऊपर बात की है, अपने philosophical आइडियाज़ के ऊपर बात की है, जिसके बारे में हम बात करेंगे। और वो मेन आइडिया है इसका stoicism. Stoicism क्या है? ये एक ऐसी फिलोसॉफी है जिसकी शुरुआत तो ग्रीस से होती है। क्या प्रमोट करती है ये? Personal virtues, resilience and acceptance of fate को। ये इसका एक बहुत ही सेंट्रल आइडिया है कि बेसिकली आप पर्सनल वर्च्यूज के ऊपर ध्यान दीजिए, रेजिलेंस के ऊपर ध्यान दीजिए और अपनी फेट को, अपनी किस्मत को स्वीकार कीजिए। Living with the harmony with the nature, nature के साथ, प्रकृति के साथ आपको हार्मनी से रहना है, यूनिवर्स के लॉज को फॉलो करना है, किसी तरीके का पॉल्यूशन नहीं करना है, दूसरे जीवों को नुकसान नहीं पहुंचाना है, क्षति नहीं पहुंचानी है। उसके बाद ये कहा गया कि focus on what you can control, जो चीज़ें आप कंट्रोल कर सकते हैं उन्हीं के ऊपर फोकस कीजिए और जिन चीज़ों को आप कंट्रोल नहीं कर सकते उनको एक्सेप्ट कर लीजिए।
फॉर एग्जाम्पल गर्मी के मौसम में जून में गर्मी पड़ेगी तो पड़ेगी, अब आप उसको बदल तो सकते नहीं है, उसको आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। हाँ ठीक है, आप अपने अंदर छाया में जा सकते हैं, आप एसी में रह सकते हैं, कूलर में रह सकते हैं, ठीक है, लेकिन आप ये तो नहीं चेंज कर सकते कि गर्मी का मौसम ही बदल दो, ऐसा तो नहीं हो सकता। और कंट्रोल क्या है? अपना खुद का बिहेवियर। आप अपना खुद का बिहेवियर और अपने एक्शंस को ही कंट्रोल कर सकते हैं। Stoics emphasize self discipline, rationality, detachment from external events. Detachment रहना है, दूसरे एक्सटर्नल इवेंट्स को से साथ ज़्यादा अटैच नहीं होना है। और central of, uh, stoicism is cultivating inner peace, आंतरिक जो शांति है उसको कल्टीवेट करना है, विजडम की तरफ जाना है, जो आपका ज्ञान है उसको, uh, अडोर करना है। Moral integrity despite life's challenges to and uncertainty. Life में आपको बहुत सारे चैलेंजेस मिलेंगे लेकिन उसके बावजूद, और अनसर्टेनिटीज भी मिलेंगी लेकिन उसके बावजूद भी आपको एथिकल वैल्यूज और मॉरल इंटीग्रिटी को साथ में रह के चलना है। ये एक बहुत ही खूबसूरत फिलोसॉफी हो गई, आप सब सबको सामने दिख रहा है। इसके ऊपर उन्होंने किस तरह से चीज़ें लिखी हैं उसकी बात हम करेंगे। तो जूलियस कैपिटोनियस जो एक बायोग्राफर थे, एंशिएंट बायोग्राफर, जिन्होंने Marcus Aurelius की पहली बायोग्राफी एक तरह से लिखी, उन्होंने Marcus Aurelius को सबसे पहले Stoicism को फॉलो करने वाला व्यक्ति माना। हालाँकि Marcus Aurelius ने कभी ये नहीं कहा कि वो एक stoic है, लेकिन उनके जो विचार हैं वो stoic फिलोसॉफी जैसे हैं, तो इसलिए उनको एक Stoicism का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉपुलर फिगर माना जाता है। उन्होंने कभी भी खुद को एक stoic फिलोसोफर के नाम से लेबल नहीं किया। उन्होंने कहा कि सभी का वेलकम है, बाकी फिलोसॉफिकल ट्रेडिशंस हैं उनसे भी तो हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है, उनको भी प्रोस्पेक्टिव को जानने के लिए उन्होंने कभी भी अपने आप को रोका नहीं। लेकिन वो सबसे ज़्यादा जो प्रभावित थे वो थे रोस्टिकस और इपिटेटस से। इपिटेटस एक बहुत ही महान और प्रोमिनेंट फिगर रहे हैं stoic फिलोसॉफी के, तो इपिटेटस से वो बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। तो उनके आइडियाज़ को भी अभी हम पढ़ेंगे ताकि आपको पता चले कि किस तरीके के विचारों को ने प्रभावित किया Marcus Aurelius को, और उन विचारों को वो खुद भी अपनी बुक में फॉलो करते थे जो उन्होंने मेडिटेशंस लिखी। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो डिस्कोर्सेज ऑफ इपिक्टेटस है, जिसको Marcus Aurelius ने कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में फॉलो किया और बार-बार उसका जिक्र किया अपनी किताब मेडिटेशन में, तो वो क्या है। और इपिटेटस की अगर आप बात करें, इपिटेटस कौन थे? वो एक ग्रीक फिलोसोफर थे, सेकंड सेंचुरी सीई के stoic फिलोसोफर थे। ये इतने पॉपुलर हुए कि प्लेटो से भी ज़्यादा पॉपुलर थे अपने दौर में। प्लेटो आप जानते हैं कि द फिलोसोफर कहा जाता है उनको, कि पूरा वेस्ट जो है वो प्लेटो की फिलोसॉफी के ही ऊपर चल रहा है, ऐसा कहा जाता है। प्लेटो जैसे जितने पॉपुलर होने का मतलब है बहुत बड़ी बात है। हमने ग्रीस के बहुत सारे फिलोसोफर्स के बारे में ऑलरेडी पढ़ लिया है, प्लेटो को, अरिस्टोटल को, सोक्रेटिस को पढ़ा है, इपिटेटस के बारे में भी हम जल्दी पढ़ेंगे, लेकिन इनके आइडियाज़ को थोड़ा यहाँ पे हम एक्सप्लोर कर लेते हैं। तो इपिटेटस ने कहा कि देखिए, अपने वैल्यूएबल इंसाइट्स दिए philosophical unpinning of Marcus meditation के बारे में कि मेडिटेशन जो आया उसमें तीन चीज़ें थी उनको, जिनको कहा जाता है थ्री टोपोई। थ्री टोपोई का मतलब होता है तीन area of study, three studies of area. Topoi का मतलब है एरिया ऑफ स्टडी, जिनके बारे में इन्होंने एक तरह से फोकस किया। एपिटेक्टस ने क्या कहा कि ये तीन चीज़ें आपको पता होनी चाहिए अपनी लाइफ में क्लियरिटी को हासिल करने के लिए, इनर पीस को हासिल करने के लिए, जीवन जीने के लिए। डिजायर्स और अवेशंस, आपकी जो इच्छाएं हैं कितनी होनी चाहिए, कितना कंट्रोल होना चाहिए उसके ऊपर। Impulse of act and not to act, किन चीज़ों के ऊपर एक्ट करना है और कितना करना है और किन के ऊपर नहीं करना है। फ्रीडम फ्रॉम डिसेप्शन, ये जो लॉजिक की बात होती है। डिजायर्स वाली जो बात है ये फिजिकल बात है, फिजिकल वर्ल्ड की बात है कि अपनी भौतिकवादिता है कि भौतिक सुख सुविधाएं हमें कितनी चाहिए और कितनी चाहिए, कितना कंट्रोल करना है, कितना संयम रखना है। इंपल्स ऑफ एक्ट बेसिकली क्या है, बेसिकली ये बात किसकी करता है, बेसिकली बात करता है ये एथिक्स की, कि आपकी नीति क्या होनी चाहिए, कि कर्म, कोई भी आप काम करते हैं, कोई भी आप डिसीजन लेते हैं तो उसके पीछे कुछ तो रीजन होता है, तो उसकी बात, तो वो जो डिसीजन लेते हैं उसकी बात यहाँ पे हो गई, और उसके पीछे का जो लॉजिक है, तर्क है, उसकी बात यहाँ पे हो गई कि आपको फ्रीडम चाहिए, उससे हैस्टी डिसीजंस नहीं लेने हैं। इनको हम थोड़ा सा पढ़ लेंगे अभी, आपको पता चल जाएगा कि तीनों बातें क्या-क्या करती हैं। तो ये तीनों एरियाज के बारे में उन्होंने बात करी जो कि फिजिकल, एथिकल और लॉजिकल थे, कि इन तीनों चीज़ों को अगर आप अपने जीवन में अपना लोगे, समझ जाओगे अच्छे से, तो आपकी ज़िंदगी थोड़ी आसान हो जाएगी, ठीक है, और उससे आपको इनर पीस मिलेगी और आपके जीवन में आपको एक शांति, सुकून और खुशी का जो है आनंद मिलेगा, अनुभूति मिलेगी। उसके बाद the students of philosophy should also engage in practice, practical training design to digest philosophical principle transforming into the actions. अब बात यह है कि एक फिलोसोफर ने कुछ बातें लिख दी, कुछ मॉरल गाइडेंस दे दी, लेकिन उनको अपने जीवन में उतारना भी तो आसान काम नहीं है। उनको उतारना का जो तरीका है, जो कि एक सेकेंड स्टेज है, उसको सिखाया मेडिटेशंस में किसने, Marcus Aurelius ने। बहुत सारे फिलोसोफर हुए इतिहास में जिन्होंने थ्योरेटिकली बहुत कुछ कह दिया, ये करना चाहिए, ये सही है, ये गलत है, ये एथिकल है, ये नॉन एथिकल है, मेटाफिजिकल आर्ग्यूमेंट्स दे दिए उन्होंने कि ये ऐसे संसार बना है, ये यूनिवर्स की परिकल्पना है। लेकिन प्रैक्टिकली जीवन को जीने की जो शैली है उसके ऊपर फोकस किसने किया, Marcus Aurelius ने अपनी किताब मेडिटेशन में। तो पहले तो उन तीन सिद्धांतों को पढ़ लेते हैं, उन सिद्धांतों के बाद मैं मेडिटेशंस की आपसे बात करूंगा कि उन्होंने इन सिद्धांतों को कैसे लिया और कैसे अपने जीवन में लागू किया। तो पहला टोपोज जो है, पहले एरिया ऑफ स्टडी वो है, वो फिजिक्स के बारे में है, फिजिकल वर्ल्ड के बारे में है, भौतिकता के बारे में है। और ये कहती है कि we should learn and a philosopher must learn the desire only what is harmony with nature. जो डिजायर है, जो आपकी इच्छा है, वो नेचर के साथ हार्मनी में होनी चाहिए।
जो नेचुरल ऑर्डर, नेचुरल वर्ल्ड और इस यूनिवर्सल का, यूनिवर्स के जो नियम हैं उनके साथ उसकी हार्मनी होनी चाहिए। बेसिकली जैसे कि आप कुछ खाते हैं, आप अगर नॉन वेज खाते हैं, नॉन वेजिटेरियन खाते हैं, कोई भी बेसिकली, कई फिलोसोफर्स ने, stoic फिलोसोफर्स ने भी ये बात कही है, तो अगर आप नॉन वेजिटेरियन खा रहे हैं तो आप बेसिकली क्या कर रहे हैं, नेचर के किसी दूसरे जीव की हत्या कर रहे हैं जो कि नेचर के साथ हार्मोनिक नहीं है, हार्मनी नहीं है, तो वो गलत है, वो नहीं करना चाहिए, उस डिज़ायर को पालना ही नहीं चाहिए। ऐसी इच्छा शक्ति रखनी ही क्यों जो कि नेचर के साथ हार्मनी को डिस्ट्रॉय करे। नेचर एक बहुत बड़ा सिस्टम है और उस डिज़ायर्स को, उसमें बहुत सारी डिज़ायर्स जो हैं वो फिट हो सकती हैं, बहुत सारी डिज़ायर्स, ऐसा नहीं कि कोई बहुत लिमिटेड ही है, लेकिन उससे आप खुशी भी हासिल कर सकते हैं, हार्मनी भी हासिल कर सकते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो कि उस बिग सिस्टम में भी फिट नहीं होती। जो सिस्टम में नेचर की हार्मनी वाले सिस्टम में फिट नहीं होती, उन सभी को हमें अवॉइड करना चाहिए, अदरवाइज वो हमारे लाइफ में फ्रस्ट्रेशन और अनहैप्पीनेस लेके आएंगी। बहुत सारी डिज़ायर्स फुलफिल भी नहीं होंगी और फुलफिल नहीं होंगी तो फ्रस्ट्रेशन होगा। जैसे कि गौतम बुद्धा ने कहा था कि दुख का एकमात्र कारण क्या है? डिज़ायर्स, इच्छा शक्ति। और वो डिज़ायर्स जितनी लिमिटेड होंगी उतना दुख कम होगा। जितनी ज़्यादा आप एक्सपेक्टेशंस पालोगे, डिज़ायर्स पालोगे, उतना ही दुख ज़्यादा होता है, क्योंकि हर एक इच्छा और हर एक डिज़ायर्स, हर एक एक्सपेक्टेशन पूरी नहीं होती। तो उन्होंने क्या कहा, उसको लिमिटेज, लिमिटेशन लगा दो उसके ऊपर, कम से कम रखो उसे, सादा जीवन जीवो। फिर उसके बाद उच्च विचारों की बात आती है। सादा जीवन उच्च विचार कहते हैं ना, साथ में बोलते हैं इसको हम। तो दूसरी बात आती है impulse to action and not to act. क्या कर, इम्पल्स टू एक्ट और नॉट टू एक्ट, क्या चीज़ों पे एक्शन लेना है और क्या पे नहीं लेना है, ये आपको पता होने के लिए आपको नीति पता होनी चाहिए, नीति शास्त्र पता होना चाहिए, एथिक्स पता होनी चाहिए कि क्या करना है क्या नहीं करना है, ह्यूमन बिहेवियर कैसा होना चाहिए, मॉरल, मॉरलिटी क्या है, इंटीग्रिटी क्या है, ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए आपको। तो it's not enough to know what is right, ये सिर्फ इतना काफ़ी नहीं है कि क्या सही है और क्या नहीं सही है, हमें उसके अकॉर्डिंगली वर्क भी करना है। वो कहते हैं ना, कथनी और करनी में अंतर नहीं होना चाहिए। कहना बड़ा आसान है कि ये तो चीज़ सही है, ये गलत है, लेकिन जो सही है उसको फॉलो करना भी तो आसान नहीं है। तो उसके लिए हमें अपने आप को इस तरीके से ट्रेन करना चाहिए और अपने आप को इस तरह से हमारे बिहेवियर को शेप करना चाहिए कि हम अपने कथनी और करनी को मैच कर पाएं। हम जानते हैं ज़्यादातर चीज़ें कि क्या एथिकली सही है और क्या एथिकली गलत है, लेकिन जो एथिकली सही है उसी के तरह से बिहेव करना एक वर्चुअस इंडिविजुअल की जिम्मेदारी है, वाइज बनने की एक निशानी है और इसे करना चाहिए। ये बात मेडिटेशन में भी लिखी गई है और Stoic philosopher इस बात को मानते थे। इपिटेटस, इपिक्टेटस ने अपने डिस्कोर्स में इस बातों को लिखा है। तीसरा जो गुण है और तीसरा जो study of course of study है वो क्या है? लॉजिक के बारे में है, तर्क के बारे में है। इसमें उन्होंने कहा कि देखिए एक बात है कि हमें अपने जीवन में ज्ञान मीमांसा के माध्यम से, हमारे एक्सपीरियंस के आधार पे प्रॉपरली जस्टिस को समझना पड़ेगा। सबसे पहले तो जजमेंटल होने के लिए पहले, जजमेंटल होने से पहले, किसी भी चीज़ के ऊपर जजमेंट लेने से पहले आपको चीज़ों को एनालाइज करना पड़ेगा। और एक अप्रेंटिस फिलोसोफर की ये निशानी होनी चाहिए। अप्रेंटिस एक जो समझदार फिलोसोफर होगा उसकी ये पता होना चाहिए उसे कि उसे अनवांटेड, अनवांटेड डिसीजंस नहीं लेने हैं, जजमेंट्स पास नहीं करने हैं, पहले उनके बारे में केयरफुली सोचना है, उसके बाद ही किसी चीज़ के ऊपर डिसीजन लेना है। और लाइफ में बहुत सी चीज़ें डिसीव भी करती हैं, उन डिसीजंस के ऊपर हमें बहुत फोकस करना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा कि क्या चीज़ एथिकली सही है, क्या गलत है, उसके बाद ही हमें किसी नतीजे पे पहुंचना चाहिए। ठीक है, तो ये बात है। तो ये जो थ्री टोपोइज हैं, ये जो तीन एरिया ऑफ स्टडीज़ हैं, इनको पहले समझना और फिर उसको अपनी प्रैक्टिकली अपनी प्रैक्टिस में लाना, उनको अप्लाई करना, अप्लाइड Stoicism को अपनाना, ये काम जो है एपिक्टेटस के जो विचार हैं उनको अपनाना का काम जो है किसने किया आगे चल के? Marcus Aurelius ने। तो Marcus Aurelius ने इन आइडियाज़ को अपनी किताब में लिखा भी है और उनके एग्जाम्पल देखे कि उन्होंने किस सिचुएशन को किस तरीके से हैंडल किया, वो बातें उन्होंने यहाँ पे समझाई हैं कि ये सब चीज़ें अगर आप तीनों चीज़ों को समझ जाओगे, आप अपनी डिज़ायर्स को कंट्रोल करना समझ जाओगे, डिज़ायर्स नेचुरल क्या है उसको समझ जाओगे, क्या, क्या करना है क्या नहीं करना है इसको समझ जाओगे, और आप लॉजिक को समझ जाओगे, आपको डिसेप्शन से फ्रीडम मिल जाएगी, हैस्टी डिसीजंस लेने से आप बच जाओगे, तो आप जो है वाइज भी बन जाओगे और एक वर्चुअस इंडिविजुअल बन जाओगे, एक संत जैसे बन जाओगे। चाहे बाकी संत होने का मतलब सिर्फ ये नहीं कि जो शादी ना करे और किसी पहाड़ पे जाके बैठ जाए वही संत है, नहीं, इन वर्च्यूज को अपनाने वाला संत है। तो ये वर्च्यूज को अपनाना अपनी ज़िंदगी में ये सिखाया एपिक्टेटस ने Marcus Aurelius को, और एपिक्टेटस के आइडियाज़ को अपनी ज़िंदगी में उतारने का काम किया Marcus Aurelius ने। तो मेडिटेशन में ये किताबों में ये सब चीज़ें लिखी गई हैं कि कैसे अपनी डेली लाइफ को कैसे जीना है। तो in meditation Marcus Aurelius doesn't present philosophical theories. उन्होंने कोई फिलोसॉफिकल थ्योरीज नहीं दी कि उन्होंने उस चीज़ में और थ्योरीज दे दी। थ्योरीज तो पहले दे दी थी, थ्योरीज तो यहाँ पे एपिक्टेटस ने दे ही दी थी ना, एपिक्टेटस ने। ऐसा नहीं कि उन्होंने उन थ्योरीज में कुछ और परिकल्पनाएं जोड़ी और कुछ और चीज़ें, उन्होंने उस चीज़ को जी के दिखाया, अपनी पर्सनल नोटबुक में उन चीज़ों के रिफ्लेक्शंस दिखाए, इंप्रूवमेंट दिखाए कि लाइफ में ऐसे जीने के क्या नतीजे होते।
तो उन्होंने ऐसा नहीं कि एरिस्टोटल, प्लेटो या एपिक्टेटस के तरह कोई फिलोसॉफिकल डेवलपमेंट को थ्योरीज की तरह लिखा, बल्कि अपनी बुक में उन चीज़ों के ऊपर एक एग्जाम्पल के तौर पे अपने आप को पेश किया कि ऐसे जीवन जीना है। तो ये उस, उनके आइडियाज थे। तो Marcus Aurelius engage in philosophical exercise, जो कि एक स्टेज है फिलोसॉफी का, एक कि जिसमें आपको चीज़ों को अपनाना भी है, ना सिर्फ बोलना है, बताना है, लिखना है, बल्कि उसको प्रैक्टिकली लागू भी करना है अपने जीवन में। वो स्पेसिफिक डॉक्ट्रिन जो है उसको कंस्ट्रक्ट करने की बजाय Marcus Aurelius ने उसको प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के तौर पे अपने जीवन में अपनाया। ये उन्होंने एक तरह से एपिक्टेटस के कॉन्सेप्ट को फिलोसॉफिकल ट्रेनिंग दी। ये एक बहुत बड़ा उनका बेसिकली आप कह सकते हैं लिगेसी है, या उन कह सकते हैं कि उनका एक बहुत बड़ा काम है जिसको याद करते हैं लोग। तो ये second stage of philosophical education है, जिसमें क्या प्रोसेस होता है कि आप फिलोसॉफिकल अप्रेंटिस को ट्रेनिंग के थ्रू अपने ऊपर लागू करके लोगों के सामने एक एग्जाम्पल पेश करें। ये पेश करने का काम इन्होंने किया। तो Stoicism के ऊपर बहुत से लोगों ने काम किया, उसमें Marcus Aurelius भी थे और पहले के कई फिलोसोफर्स थे जिनके बारे में हम Stoicism को पढ़ेंगे तब बात करेंगे। फिर the point of view of the cosmos, cosmos के ऊपर इनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू था? इन्होंने कॉस्मोलॉजी को, यूनिवर्स को एक यूनिटी और एक होल की तरह देखा कि वो एक बहुत सी चीजें हैं, वो सब एक हैं, उनमें सब में एक यूनिटी है। चीजों में परिवर्तन होता है, एक चीज दूसरी चीज आपको भिन्न नजर आती है, उसके ऊपर इन्होंने ऐसा फोकस नहीं किया जैसे कि पुराने ग्रीक फिलोसोफर्स ये कहते थे कई जगहों पे कि ये चीज पानी से बनी है, पूरा संसार पानी से बना है, पूरा संसार हवा से बना है, या पूरा संसार किसी एक एलिमेंट जिसका नाम एपिरोन है उससे बना है, अनबाउंड से बना है, या चार क्लासिकल एलिमेंट से बना है। इसी तरीके की बहुत सी बातें थी, वो बातें इन्होंने कही नहीं। उन्होंने क्या कहा कि ये जो दुनिया है, ये जो संसार है, उसमें एक यूनिटी है। और उन्होंने कहा कि जो लिमिटेड व्यू पॉइंट्स हैं अलग-अलग लोगों के, कि किसी ने कहा कि ये संसार ऐसे बना है, ये सेंटर में है, ये बाहर है, ये ऐसा है, इन चीज़ों से बाहर निकल के हमें यूनिवर्स की वास्टनेस, परपेचुअल चेंज और इटरनल नेचर को समझना चाहिए। क्योंकि हर एक चीज़ को जानना कि यूनिवर्स कैसे बना, वो उनके बस की बात नहीं थी, बहुत लोगों के बस की बात नहीं है, आज विज्ञान के बस की बात भी नहीं है। अभी तक विज्ञान ने इतनी तरक्की नहीं करी है कि हम एक चीज़ को प्रूव कर सकें। बिग बैंग थ्योरी आप जानते हैं, लेकिन बिग बैंग थ्योरी को भी एक तरह से साइंटिफिकली कोई वैज्ञानिक अभी तक प्रूव नहीं कर पाया ना। तो उसी तरीके से पुराने फिलोसोफर्स ने तमाम धारणाएं दी होंगी कॉस्मोलॉजी के बारे में, लेकिन इन्होंने क्या कहा कि यूनिवर्स की एक वास्टनेस है, उसमें परपेचुअल चेंज होते हैं, इंटरनल एक नेचर है उसकी, अनंत नेचर है, उसको समझ लेना हमारे लिए काफ़ी है। हमारा जीवन जीने के लिए, हमें एक वर्चुअस जीवन और विजडम वाला जीवन जीने के लिए काफ़ी है। ठीक है, कोई कॉस्मोलॉजी के बारे में डिटेल अध्ययन करना चाहता है, एस्ट्रोनॉमी के बारे में करना चाहता है, वो करे, लेकिन हमारे लिए, एक आम इंसान के लिए वर्चुअस होने के लिए हमें यूनिवर्स की वास्टनेस, परपेचुअल चेंज और इटरनल नेचर को समझ लेना काफ़ी है।
और stoic प्रिंसिपल्स को फॉलो करना है। ह्यूमन जजमेंट को, ह्यूमन जजमेंट्स में हमें एक आइडियाज़ को इंक्लूड करना है, कैसे हमें वर्चुअस होना है और गलत डिसीजंस नहीं लेने हैं। उनके लिए तीनों चीज़ें मैं अभी बता ही चुका हूँ। तो अपने लाइफ को खुशनुमा बनाने के लिए हमें हैस्टी डिसीजन से बचना है और वर्चुअस लाइफ जीनी है। इन्होंने हेराक्लिटस की थ्योरी ऑफ फ्लक्स को कहीं ना कहीं सपोर्ट किया, उसके साथ इन्होंने चले। इन्होंने कहा, हेराक्लिटस को मैं पढ़ा चुका हूं आपको। हेराक्लिटस जो है एक एंशिएंट ग्रीक फिलोसोफर्स थे और उन्होंने एक थ्योरी दी थी कि everything is constantly changing to another thing. ये जो यूनिवर्स है ये एक कंटिन्यूस मोशन में है और चीज़ें बदलती जाती हैं। और ये बात इन्होंने भी कहीं ना कहीं मानी, Marcus Aurelius ने भी, कि चीज़ें बदलती जाती हैं, परिवर्तन जो है वो नित्य है, नियत होता रहता है। और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि human distress stem not from the event themselves. जो ह्यूमन है उसके दिमाग में जो डिस्ट्रेस आता है वो किसी इवेंट से नहीं बल्कि उस इवेंट के प्रति जो उसके मिस जजमेंट हैं, गलत डिसीजंस हैं और गलत तरीके की धारणा है उसकी वजह से आते हैं। हमारे जीवन में जो तनाव है वो किसी इवेंट से नहीं बल्कि उस इवेंट की वजह, इवेंट के ऊपर जो हमारा थॉट प्रोसेस है और अगर वो गलत है तो आता है, ये कहा। और stoic एपिस्टेमोलॉजी जो है, stoic विचारधारा की जो ज्ञान मीमांसा की बात है, थ्योरी ऑफ नॉलेज जो है, ज्ञान कहाँ से प्राप्त होता है, कैसे उसका सोर्स क्या है, क्या उसके पीछे तर्क है, रीजनिंग है, उसके ऊपर stoic फिलोसोफर्स की क्या धारणा थी। उनका मानना था कि impressions are influenced by preconception and habits. जो हमारे इंप्रेशंस बनते हैं, हमारी जो धारणाएं बनती हैं, वो पहले के कॉन्सेप्ट और हैबिट्स की वजह से बनते हैं, जिसकी वजह से हमारे जीवन में कुछ ऐसे बिलीफ डेवलप हो जाते हैं जो कि अल्टीमेट रियलिटी से भिन्न हो सकते हैं। ये बात तो सही है। हमारी जो धारणाएं हैं, आज हम किसी भी चीज़ के प्रति कोई परसेप्शन बनाते हैं तो उसके पीछे क्या-क्या तर्क हो सकते हैं जिसकी वजह से वो हमारा परसेप्शन बना। हमारे एक्सपीरियंसेस, हमें पीछे से क्या ज्ञान मिला है, हमारी इंद्रियों के थ्रू हमें क्या ज्ञान मिला है, और कुछ हैबिट्स जिनकी वजह से वो ज्ञान डेवलप होता है, तो उसकी वजह से हमारा एक परसेप्शन बन जाता है। सूर्य के प्रति हमारी क्या धारणा है, किसी जानवर के प्रति हमारी क्या धारणा है, वो किससे बना है, हमने जो चीज़ें पहले प्री कॉन्सेप्ट बने हुए हैं, हैबिट्स बनी हुई, उनकी वजह से बना है। उसकी वजह से हो सकता है कि हमारे मन में कोई धारणा गलत भी बन सकती है। हर आदमी की सेम धारणा थोड़ी होती है, यूनिवर्सल कोई परसेप्शन थोड़ी बनता है हर चीज़ के बारे में। तो परसेप्शंस इतने डिफरेंट हैं हर चीज़ों के बारे में, तो वो अल्टीमेट रियलिटी से तो परे ही हैं, क्योंकि सच तो हमेशा एकाकी ही होता है, सिंगुलर ही होता है। तो उस सच से अगर भिन्न आपका कोई भी परसेप्शन है तो इसका मतलब आपका प्री कॉन्सेप्शंस या हैबिट कुछ ना कुछ गलत रहा होगा उसमें। तो ये इनकी ज्ञान मीमांसा की एक, इनकी एक फिलोसॉफी थी, उसके ऊपर एक धारणा थी कि ज्ञान हमें इस तरह से मिलता है, प्री कॉन्सेप्शंस और हैबिट्स की वजह से डेवलप होता है, जो कि कई बार गलत भी हो सकते हैं। In his reflections, Marcus focused on analysis his impressions and avoiding unwanted uh, value, uh, unwarrant, valued judgement. उन्होंने अपने जीवन में इन रिफ्लेक्शन से बचने के लिए और गलत धारणाओं को डेवलप करने के लिए उन डिसीजन से अपने आप को दूर रखने की कोशिश करी जो कि गलत, अ, अनवारंटेड थे, जिनकी ज़रूरत नहीं थी, ऐसे डिसीजन से वो गल-, दूर रहे कि भाई हम किसी चीज़ के ऊपर कोई जजमेंट देते हैं। जजमेंट देने का मतलब ये नहीं है कि बेसिकली कोई व्यक्ति क्राइम करके आया है उसके ऊपर जजमेंट देना है कि नहीं देना है, उसके ऊपर भी जजमेंट दिया जाता है, लेकिन किसी भी चीज़ के ऊपर जजमेंट देने की बात है ये। किसी भी चीज़ के ऊपर हम कह देते हैं कि ये तो भाई ऐसा है, ये तो भाई ऐसा है, एकदम सीधा स्टा-, एक लाइन में हमने कह दिया, तो वो हमारा एक जजमेंट है जो हमने बिना सब्जेक्टिव हुए, बिना किसी रिसर्च के उस पर दे दिया, प्री कॉन्सेप्ट के आधार पे या किसी भी लाइफ में अपने एक्सपीरियंसेस के आधार पे, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो सही हो। तो इस चीज़ से बचना ज़रूरी है। ये stoic विचारधारा का एक बहुत ही, ए, केंद्रीय आइडिया है, है ना। तो ये बात उन्होंने कही कि मैं इन चीज़ों से बचा हूँ, बचने की मैंने पूरी कोशिश करी है। और उनके अलावा उन्होंने कहा कि ही advocates abiding by initial impressions without adding subjective interpretation by scrutinizing and correcting false judgement one can achieve eudaimonia, यानी कि ट्रू हैप्पीनेस। आदमी अगर गलत डिसीजंस ना ले और जजमेंटल ना हो, बेसिकली हम जजमेंटल होने की जब बात करते हैं तो मतलब क्या कहते हैं, नेगेटिव सेंस में ही बोलते हैं। जजमेंटल होना मतलब किसी चीज़ के ऊपर एक फालतू का जजमेंट पास कर देना, तो वो उस चीज़ से बचना ही जो है वो सही रहेगा अगर आप अच्छे तरीके से खुश रहना चाहते हैं, इडामोनिया हासिल करना चाहते हैं। तो ये चीज़ इन्होंने कही कि harmonious and entitled viewing that cosmos as a harmonious entity, ये जो कॉस्मोस है ये हार्मोनियस एंटिटी है और impervious to external obstacles as outline stoic philosophy. इन्होंने कहा कि बाहरी चीज़ों से ज़्यादा प्रभावित ना होके यूनिवर्सल कॉस्मोलॉजी को अगर यूनिटी में देखेंगे और उसके साथ हारमोनी में रहेंगे तो अपना जीवन जो है वो सुखी रहेगा और शांत रहेगा, सुकून रहेगा, हमें खुशी मिलेगी। ये बात थी। तो यूनिफाइड, उन्होंने अपनी मेडिटेशन में एक यूनिफाइड एक्सपीरियंस ऑफ कॉस्मोस की बात करी जो कि डिवाइन भी था कहीं ना कहीं, वो धार्मिक भी थे, आप ध्यान रखिएगा। उन्होंने अपने जीवन में कई चीज़ों, जब ये हो रहा था, प्लेग आया हुआ था, तभी भी धार्मिक कुछ कर्मकांड वगैरह भी क्रिएट करे थे, तो वो चीज़ें थी, तो धार्मिक तरीके से भी थे, डिवाइन चीज़ों में भी बिलीव करते थे। और इनर पीस और लाइफ चैलेंजेस की भी इन्होंने बात करी कि इनर पीस को हमें अगर परस्यू करना है तो ज़िंदगी में चाहे कितने भी चैलेंजेस आएँ, हमें अपने जीवन में अपनी धारणाओं को नहीं छोड़ना है कि हमें गलत डिसीजन नहीं लेने हैं, पूर्वी धारणाएँ नहीं बनानी है और वर्च्यूज़ को फॉलो करना है, यूनिवर्स के साथ, कॉस्मोस के साथ, नेचर के साथ, आप जो भी कह लीजिए उसके साथ एक हारमोनी में रहना है। फाइनली डेथ पे आ जाते हैं। इन महान शख्सियत की डेथ होती है 17 मार्च 180 AD में, जहां पे एक बहुत बड़े दौर का अंत हुआ। कहाँ पे डेथ हुई इनकी? मॉडर्न डे सिटी वियना जो है ऑस्ट्रिया में जो पड़ती है, राजधानी है ऑस्ट्रिया की, वो सिटी पहले विंडोबोना कहलाती थी जब रोमन साम्राज्य था उस समय, वहाँ पे उनकी डेथ होती है। और उस दौरान ये जर्मनिक ट्राइब के एक मिलिट्री कैंपेन में थे, ऐसा नहीं है कि बैटलफील्ड में मारे गए, नेचुरल कॉजेज़ की वजह से ही इनकी डेथ हुई। हालांकि मूवी जो थी आपकी ग्लेडिएटर, उसमें तो ये दिखाया गया कि इनके बेटे कॉमोडस ने इनकी हत्या करी थी, लेकिन लाइकली ऐसा माना जाता है, हिस्टोरिकली ऐसा ही देखा जाता है कि बीमारी की वजह से इनकी डेथ हुई थी और कोई डॉक्यूमेंटेड तरीके से एक्सटेंसिवली उसको लिखा नहीं गया, ऐतिहासिक दृष्टिकोण नहीं उसके ऊपर। यहाँ से एक बहुत बड़ा दौर समाप्त हुआ जिसे पैक्स रोमाना पीरियड कहा जाता है, जो शुरुआत से चल रहा था। 27 बीसी में जब रोमन साम्राज्य की नींव रखी गई थी, 180 सीई तक चला। Marcus Aurelius के साथ वो पैक्स रोमाना का जो पीरियड है, जिसे रिलेटिवली पीस और स्टेबिलिटी का दौर कहा जाता था, उसका अंत हुआ। उसके बाद इनके बेटे आए कोमोडस, जो कि एक अच्छे रूलर के तौर पे नहीं देखे जाते थे। उनके दौर में फिर राज्य में हिंसा और चीज़ें तमाम तरीके की होने लग गई। तो कोमोडस वाला जो कैरेक्टर है वो भी उसमें दिखाया गया है Marcus Aurelius और ग्लेडिएटर वाली जो फिल्म है उसमें तो किस तरीके के रूलर थे, तो वैसा दिखाया गया। लेकिन रोमन साम्राज्य फिर भी चला, एक लंबे समय तक चला, फिफ्थ सेंचुरी तक जो है वेस्टर्न रोमन साम्राज्य चला। पहले तो टूट गया था फोर्थ सेंचुरी में, फिर ईस्टर्न रोमन साम्राज्य जो है वो फिफ्टीन सेंचुरी तक चला है। लिगेसी के तौर पे अगर देखा जाए तो एक ऐसे एफिशिएंट रूलर के तौर पे तो हम उन्हें जानते ही हैं कि उन्होंने एफिशिएंटली अपने साम्राज्य को चलाया। तमाम तरीके की दिक्कतें आई उनके जीवन में, प्लेग आया, बाहरी आक्रमण हुए, आंतरिक रिवोल्ट हुए, जर्मेनिक ट्राइब्स के आक्रमण हुए और उधर से पार्थियंस के हुए। उसके बाद भी अपने साम्राज्य को उन्होंने कंसोलिडेट रखा, यूनिफाइड रखा। वो एक बड़ा उनकी लिगेसी का पार्ट है। लेकिन साथ ही साथ फिलोसॉफी के दृष्टिकोण से देखा जाए तो उनकी एक बड़ी लिगेसी है। भले ही उनको टॉप फिलोसोफर्स प्लेटो, अरिस्टोटल या परमेनिडीज की तरह नहीं देखा जाए, जिन्होंने अपनी लाइफ में बहुत सारी ट्रीटीज लिखी, बहुत सारी चीज़ें लिखी और थियोरेटिकली चीज़ों को बताया, लेकिन ये एक ऐसे व्यक्ति थे जो थियोरेटिकल आर्ग्यूमेंट्स पेश करने की बजाय लिविंग फिलोसॉफी को जी के दिखा के लोगों के सामने एग्जाम्पल पेश करना चाहते थे और कहते थे कि दिखाते थे कि कैसे जीवन जिया जाए और जैसे मैं जी रहा हूँ वैसे आप भी जी लो, क्या है। तो उन्होंने अप्लाइड फिलोसॉफी के ऊपर काम किया, अप्लाइड stoic philosophy के ऊपर काम किया, जिसमें इनर हार्मनी और मॉरल एटीट्यूड को हासिल करने के लिए इन्होंने अपने जीवन को उसमें लगाया और एक रूलर के तौर पे भी वो मॉरल रहे, एथिकल रहे और एक साम्राज्य के एक ये कह सकते हैं सिटीजन के तौर पे भी और एक व्यक्ति विशेष के तौर पे भी उन्होंने अपने जीवन में प्रिंसिपल्स को लगाया। और एक एथिकल गाइड के तौर पे उनको देखा जाता है कि उन्होंने एक गाइड बने वो लोगों के लिए कि ऐसे ऐसे आपको अपना जीवन जीना है। ठीक है, तो ये Marcus Aurelius थे। फाइनली इनका एक कोट के साथ ही अंत करते हैं वीडियो का। God give me the patience to reconcile reconcile with the what I am not able to change, give me the strength to change what I can, and give me the wisdom to distinguish one from another. Basically ये क्या है कि उन चीज़ों को भगवान ने मुझे ये पेशेंस दी है कि मैं ये जानता हूँ कि क्या चीज़ों को मैं बदल नहीं सकता, कि अनकंट्रोलेबल्स मेरे हाथ क्या क्या हैं। बेसिकली जैसे आप सूरज की दिशा को तो नहीं बदल सकते ना, तो अनकंट्रोलेबल्स को तो मैं छेड़ूँगा नहीं और मेरे बस की भी नहीं है वो। लेकिन मेरे पास इतनी स्ट्रेंथ ज़रूर है, ईश्वर ने मुझे वो दी है कि मेरे हाथ में जो जो चीज़ें हैं उनको मैं बदल सकता हूँ, अपना परि-, अपना कैरेक्टर, अपने एक्शंस को तो मैं अपने हाथ से नियंत्रित कर सकता हूँ, और मेरे में इतनी विजडम भी है कि मैं चीज़ों का ये आकलन भी कर सकता हूँ कि क्या सही है क्या गलत है, डिस्टिंक्ट कर सकता हूँ चीज़ों में। तो ये इनका मानना था कि कंट्रोल द कंट्रोलेबल्स, लेकिन समझो कि क्या सही है और क्या गलत है, उसके लिए अपने आप को मॉरली करेक्ट करो। ठीक है, तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और कमेंट तो आप करेंगे ही, मुझे उम्मीद है, लेकिन साथ में Success Plus Academy की एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कीजिएगा। यहाँ पे आपको इन वीडियोस की पीडीएफ मिल जाएंगी, इनसे रिलेटेड और वीडियो लेक्चर्स भी मिल जाएंगे, जहाँ पे आप, अ, उनको देख सकते हैं, उनके बारे में पढ़ सकते हैं। बहुत सारे फिलोसोफर्स के बारे में हम पढ़ चुके हैं, राजाओं के बारे में पढ़ चुके हैं, वर्ल्ड हिस्ट्री के बहुत सारे बड़े साम्राज्यों के बारे में हम पढ़ चुके हैं। वो आप जानें। चैट सेक्शन के माध्यम से आप मुझसे जुड़ सकते हैं। आपका कोई डाउट हो तो मैं एज सुन एज पॉसिबल आपको रिप्लाई करूंगा। कोई सजेशन हो उसका भी मोस्ट वेलकम है। साथ ही Success Plus Academy की प्रीमियम कोर्सेज को भी आप, आप परचेज कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। बहुत अप्रोप्रिएट प्राइस में ये कोर्सेज आपको मिलेंगे। सो थैंक यू, आपने ये वीडियो यहाँ तक देखा, उसके लिए मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा प्लीज़।